हेलो, स्वागत है आप सबका। आज है naukri se azaadi pehla kadam का सेकंड सेशन। लास्ट सेशन में हमने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में बात कर रहे थे, तो आज हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे ताकि अगर कोई डाउट या कंफ्यूजन हो तो क्लियर हो जाए। और उसके बाद बात करेंगे आज हम स्टॉप लॉस के, यानी कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ट्रेड पर स्टॉप लॉस कैसे रखा जाता है। और फिर उसके बाद हम बात करेंगे सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है आज का स्विंग ट्रेडिंग। कैसे की जाती है स्विंग ट्रेडिंग और कैसे share market से एक रेगुलर इनकम बनाई जाती है, इसके ऊपर हम डिटेल में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप चीज़ों को एटलीस्ट ध्यान से समझिए और नोट्स ज़रूर बनाइए। नोट्स बनाने से ही चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर होती जाएंगी। आज जो मैं स्विंग ट्रेडिंग के रूल्स आप लोगों को देने वाला हूं उन्हें आपने नोट ज़रूर करना है और साथ ही में फॉलो भी करना है। और नेक्स्ट वीडियो में हम लाइव मार्केट के कुछ ट्रेड्स देखेंगे। हालांकि वो वीडियो जो है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में ही मिलेगी क्योंकि एडिटिंग वगैरह करने में थोड़ा टाइम लग जाता है, बट आपको कंसेप्ट समझ आएगा और कैसे इन रूल्स को इम्प्लीमेंट किया जाता है और उनको इम्प्लीमेंट करके आप प्रॉफिट कैसे अर्न कर सकते हैं, ये सब चीज़ें हम लाइव ट्रेड जो है नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इसके अलावा साथ ही में नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सेल शीट भी बनाएंगे और ट्रेडिंग को शुरू करेंगे। सो, आज का ये सेशन बहुत ही ज़्यादा दमदार होने वाला है, बट उससे पहले हम एक बार ना लास्ट वीडियो के कुछ लास्ट पार्ट को हम रिवाइज करते हैं ताकि लोगों का दोबारा से एक बार रिवीजन हो जाए। I hope आपने जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको होमवर्क दिया था वो कंप्लीट किया होगा। होमवर्क ये था कि आपको 25 स्टॉक्स की एक लिस्ट बनानी है और ये 25 स्टॉक्स जो हैं आपको एफ एन ओ यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस की सूची में से ही सिलेक्ट करने हैं, ताकि आप ऐसे शेयर्स ना लें जिसमें फ्रीज लगने का कोई भी चांस हो। और इन शेयर्स को आपको रेगुलरली ट्रैक करना है और सारे एक्सपेरिमेंट या जितनी भी हम इस पूरी सीरीज़ में टेक्निक्स वगैरह या स्ट्रेटजीज जो भी समझने वाले हैं, सीखने वाले हैं, उसकी सारी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इन्हीं 25 शेयर्स पर करनी होगी। अब आप लोग सीरियस पैसा कमाना चाहते हैं तो आपने फिर ये लिस्ट बना ही ली होगी। बना ली है तो बहुत ही बढ़िया, लेकिन अगर नहीं भी बनाई है तो कोई बात नहीं। आज आपको ये काम, जब भी आप ये वीडियो देखेंगे ना, वीडियो ख़त्म होने के बाद आपको सबसे पहला काम यही करना है कि 25 स्टॉक्स की लिस्ट बनाकर रख लेने हैं। अब इसमें स्टॉक्स कौन से चूज़ करें, देखो इसमें आप जो है स्टार्टिंग में अगर करना चाहो तो कुछ भी आप रैंडमली सिलेक्ट कर सकते हो, कोई ए बी सी करके अल्फ़ाबेटिकली आप सिलेक्ट कर सकते हो, रिवर्स में सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे आपने जेड से स्टार्ट कर लिया उसके बाद जैसे जैसे लिस्ट में नाम आते जाएंगे आप वैसे कर सकते हो, या आपको कोई या आपको कोई शेयर जो है वो अच्छा लग रहा है तो आप उस स्टॉक को भी अपनी लिस्ट में बना सकते हो।
यानी कि यानी कि जैसा आपका मन करे ना आपने वैसे करना है। बस ये चीज़ का ध्यान रखना है कि स्टॉक्स वो एफ एन ओ वाले शेयर्स ही होने चाहिए। क्वेश्चंस जो हैं आपके जो भी टॉपिक से रिलेटेड है वो नीचे कमेंट्स में ज़रूर पूछिए। और उसके बाद अगर कोई चीज़, वैसे तो देखो जैसे जैसे सीरीज़ आगे बढ़ेगी वैसे वैसे आपको कुछ डाउट्स होंगे तो वो अगली वीडियो में क्लियर होते जाएंगे, बट फिर भी अगर कोई दिक्कत रह जाती है तो उसके बाद भी आप साथ के साथ या तो नोट डाउन कर लें या फिर नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। बट प्लीज़ ऐसे क्वेश्चन अवॉइड करें कि मार्केट कहाँ जाएगी या आपने पर्सनल ट्रेड के हिसाब से कोई क्वेश्चन है वो ना पूछें प्लीज़। टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी समझना है तो बिल्कुल आप यहाँ पर नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। देखिए लोग ना हमेशा इसी दुविधा में रहते हैं कि टेक्निकल एनालिसिस भी सीख लिया, अब शुरू कहाँ से करें। तो मैं आप लोगों को इस सवाल का जवाब देना चाहता हूँ कि आप हमेशा जब भी आप मार्केट में ट्रेडिंग की स्टार्ट करें ना तो आप हमेशा करें स्विंग ट्रेडिंग से। स्विंग ट्रेडिंग से आपको ट्रेडिंग की मैच्योरिटी आती है, तो इसलिए स्टार्ट आप हमेशा स्विंग ट्रेडिंग से ही करें। फिर आप चाहें तो बाद में स्विंग ट्रेड करें या ना करें, लेकिन स्टार्टिंग आप हमेशा स्विंग ट्रेडिंग से ही करेंगे। वैसे भी जब हम स्टार्टिंग करते हैं ना तो हमारा मनोबल कच्चा होता है, कॉन्फिडेंस नहीं होता, इसलिए स्विंग ट्रेडिंग बेस्ट तरीका है। एक तो एग्जीक्यूशन कैसे होती है उसके बारे में पता लगता है, और जब फर्स्ट मंथ में प्रॉफिट आता है ना और उसके बाद सेकंड मंथ भी प्रॉफिट आ जाता है तो देखिए धीरे धीरे करके ना ऐसे ही कॉन्फिडेंस जो है वो अपने आप बढ़ जा बढ़ता जाता है। साथ ही में आप जो है वो मैच्योर भी होते जाते हैं। और उसके अलावा हमारे को ये भी पता चलता है कि मार्केट में ट्रेडिंग कैसे होती है, कैसे प्राइस जो है वो फ्लक्चुएट होते हैं। इन सब के बारे में भी आपको स्विंग ट्रेडिंग के माध्यम से जब आप लाइव ट्रेड करते जाएंगे ना, प्रैक्टिकल ट्रेडिंग करेंगे, धीरे धीरे करके आपको ये सारी चीज़ें, सारे कंसेप्ट जो हैं वो क्लियर होते जाएंगे। अब कुछ लोग बोलेंगे कि मुझे तो ट्रेडिंग करनी ही नहीं है, मैं तो सिर्फ इन्वेस्टमेंट करूंगा। कुछ कहेंगे कि भाई मुझे तो ऑप्शंस में ट्रेड करना है तो मैं तो ऑप्शंस ट्रेड करूंगा। और कुछ कहेंगे कि मैं तो सिर्फ इंट्राडे ट्रेड करूंगा। तो उन सभी से मैं अनुरोध करूंगा कि आप ना कम से कम एटलीस्ट तीन से छः महीने तक पहले स्विंग ट्रेड करें और मार्केट के मिजाज को समझें। ये ना आपको एक एज देता है और ये बहुत ज़रूरी है for all the traders. Second point है कि स्विंग ट्रेडिंग में रूल्स की बहुत अहमियत होती है। देखिए ऐसी हल्की ट्रेडिंग हर कोई कर रहा है, सबको पता है कि क्या है डबल बॉटम, क्या है डबल टॉप, ढेर सारी वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी, लेकिन फिर भी पैसा नहीं बनता। नतीजे क्यों नहीं आता? क्योंकि सारा खेल ना यहाँ पर पैटर्न्स का तो है, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है रिस्क रिवॉर्ड का। ये खेल पैटर्न्स का या टैक्टिक्स का खेल नहीं है, ये स्ट्रेटजी का खेल है। तो स्ट्रेटजी कैसे बनानी है उस पर फोकस करना है और आज हम इसी पर फोकस भी करने वाले हैं। सो इसलिए मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप जो है ना इस वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिए।
तो अब एक बार लास्ट वीडियो का थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। वैसे तो 90% क्वेश्चंस के आंसर्स आपको मेरी बातों में ही मिल जाएंगे और जो 10% अगर डाउट्स रह भी जाते हैं तो उन्हें आप, जैसा मैंने आपको बताया कि कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। चलिए अब टाइम वेस्ट नहीं करते और आज हम जो कार्रवाई करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप में से कुछ लोग ना ज़बरदस्त ट्रेडिंग करने वाले हैं। ये जो आज की वीडियो में हम कार्रवाई करने वाले हैं ना, ये आप लोगों को जीवन भर याद रहेगी। जब आप प्रोफेशनली इंस्टीट्यूशनली ट्रेड करेंगे ना, ज़बरदस्त काम कर रहे होंगे, तो ये सेशन आपको ज़रूर याद रहेगा। तो इसलिए ये सेशन बहुत इफेक्टिव होना चाहिए और मेरी पूरी कोशिश रहेगी, कोई गलती हो जाए तो हाथ जोड़कर मैं पहले ही आप लोगों से माफ़ी मांग लेता हूँ, मेरी माफ़ी स्वीकार कीजिए। लेकिन मेरी मंशा ये है कि आप टॉप नॉच ट्रेडर बने, ज़बरदस्त पैसा कमाएं, सभी कंसेप्ट को अच्छे से समझे। जब तक समझ नहीं आए तब तक आप मुझे कमेंट्स करते रहें। ये मत सोचिए कि ये सिर्फ 3 सेशंस ही हैं, नहीं समझ आया तो आगे क्या होगा। आगे भी पूरी सीरीज़ आप लोगों के लिए फ्री में आएगी बिल्कुल, सो डोंट वरी। और जब भी आप प्रैक्टिस करते जाएंगे ना, प्रैक्टिस करें पहले एटलीस्ट 1-2 हफ्ते, जो भी डाउट्स होंगे ना, जो भी सवाल होंगे, आपने बस कमेंट्स में डालना है। मुझे जैसे ही वक्त मिलेगा मैं आप लोगों को क्वेश्चंस को, क्वेरीज को जो है ज़रूर रिप्लाई करूंगा। अब आप लोगों के सामने है बैंक निफ्टी का डेली चार्ट। अब सबसे पहले तो ना यहाँ पर हम लास्ट वीडियो की कुछ चीज़ें जो है रिकैप करेंगे। और लास्ट वीडियो में ना हमने दो इंपॉर्टेंट पॉइंट समझे थे। सबसे पहला टाइम फ्रेम, और मैंने आप लोगों को बताया था कि डेली चार्ट जो है वो देखे जाते हैं 7 दिनों से लेकर 3 महीने की ट्रेडिंग पीरियड के लिए। सो अगर आप डेली चार्ट्स के हिसाब से अगर ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको जो है जो भी अपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइंस होंगी ना, वो आपको डेली चार्ट्स पर ही मार्क करनी है। जैसे अब आप देख सकते हैं कि एक लाइन थी यहाँ पर, ये हमारी एक मेजर रेजिस्टेंस थी। उसके अलावा जैसे हमारे को एक ये लेवल नज़र आ रहा है, एक ये हमारा मेजर लेवल हो गया। तो इस टाइप से जो है आप लोगों को चीज़ें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्क करने हैं। और वीकली टाइम फ्रेम जो है वो यूज़ होता है 3 महीने से लेके 1 साल तक की ट्रेडिंग के लिए। उसके अलावा मंथली जो है टाइम पीरियड यूज़ होता है 1 साल से, अगर आप लोगों ने ज़्यादा टाइम के लिए पैसा रखना है तो एक साल के ज़्यादा तो एक साल से ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए अगर आप कोई भी स्टॉक को होल्ड करना चाहते हैं तो आपको जो है सारी ट्रेडिंग या सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो मंथली चार्ट्स के हिसाब से करनी होगी। इंट्राडे में भी काफ़ी सारे वो टाइम फ्रेम होते हैं, जैसे अगर आपको आज ही लेकर आज ही बेचना है तो आप 10 मिनट या 15 मिनट का इंट्राडे चार्ट जो है वो यूज़ कर सकते हैं, उसके बेसिस पर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप आज लेकर और कल बेचना चाहते हैं या आज बेचकर नेक्स्ट वर्किंग डे पर अपनी पोजीशन को जो है स्क्वायर ऑफ करना चाहते हैं, यानी कि अगर आप BTST करना चाहते हैं तो उसके लिए आप जो है 30 मिनट्स का इंट्राडे चार्ट आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप मैक्सिमम अपनी पोजीशन एक हफ्ते तक रखना चाहते हैं तो उसके लिए आप जो है 60 मिनट्स यानी कि 1 आवर का इंट्राडे चार्ट आप यूज़ करके उसके हिसाब से जो है आप ट्रेड कर सकते हैं। वैसे इंट्राडे के बारे में ना हम एक एनएसए जब पूरी तैयारी आएगा ना तब एक डेडिकेटेड सेशन भी आएंगे आएगा उसके बारे में, तब आपको ये सारे कंसेप्ट जो है ना और अच्छे से समझ आने वाले हैं। और सेकंड जो मेन चीज़ हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस करी थी, पहले ना मैं आप लोगों को लास्ट वीडियो का लिंक भी ऊपर आई बटन में दे दूंगा, ताकि अगर कोई भी दिक्कत या क्योंकि वहाँ पे ना पहली वीडियो में हमने सारी चीज़ें जो थी वो डिटेल में बात करी थी, तो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। अगर आपने पहले वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और मैं प्रेफर भी करूंगा, आप लोगों को एडवाइस भी करूंगा कि इस वीडियो को आगे देखने से पहले आप वो जो फर्स्ट पार्ट है ना उसे एक बार ज़रूर देखें। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट जो हमने लास्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्कस किया था वो था डाउ थ्योरी, जिसमें बताया था कि शेयर एक ट्रेंड में चलता है और उन्हें हम चार्ट्स के थ्रू जो है देख सकते हैं। स्टॉक जब अप ट्रेंड में होता है तो हायर बॉटम्स की श्रृंखला बनती है, और स्टॉक जब डाउन ट्रेंड में होता है तब यहाँ पर हमारे को हायर पीक्स जो है, तब हमारे को यहाँ पर लोअर पीक्स देखने को मिलते हैं। ये बैंक निफ्टी का डेली चार्ट है और आप इसमें ट्रेंड जो है वो देख सकते हैं कि फ़िलहाल अभी ये ट्रेंड कहीं भी नहीं जा रहा, ये एक रेंज में है। तो इसलिए यहाँ पर अगर हम छोटे उसके हिसाब से देखेंगे तो अभी जो है ये बैंक निफ्टी ने एक हाल फिलहाल में एक अच्छा सा ब्रेकआउट भी दिया है अपने ऑल टाइम रेजिस्टेंस के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, ऑल टाइम के ऊपर। तो यानी कि बैंक निफ्टी जो है अपने ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई पर चल रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हायर बॉटम्स यहाँ पर बनते गए थे, थोड़ी सी करेक्शन आई थी, लेकिन उसके बाद फिर से हायर बॉटम्स की श्रृंखला जो है वो चालू है। और इसी में डाउ थ्योरी में एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट था, वो था डाउ थ्योरी का कंसेप्ट, जिसमें हम ये मानकर चलते हैं कि जो ट्रेंड चल रहा है वही चलता रहेगा, और यही मानने में भलाई भी है। तो अगर स्टॉक जो है वो अप ट्रेंड में चल रहा है तो पहला इंस्टिंक्ट यही होगा कि ये जो अप ट्रेंड है वो कंटिन्यू रहने वाला है। ये कॉमन सेंस के भी अगेंस्ट है, लेकिन यही तो कंसेप्ट है। जब आप ऐसा मार्केट को देखने लगेंगे आपका नज़रिया रातों रात बदल जाएगा। तो ये बहुत अहम है कि अगर अप ट्रेंड चल रहा है तो हमारे पहला इंस्टिंक्ट यही आएगा कि अप ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा और हम उस हिसाब से ट्रेड करेंगे। हालांकि जो ट्रेडिशनल ट्रेडिंग होती है ना, तो उसमें हम रिवर्सल पहले देखते हैं कि भाई अब तो बहुत बढ़ गया, अब तो नीचे गिरेगा। लेकिन नहीं, डाउ थ्योरी हमारे को यही सिखाती है कि जब कोई शेयर ऊपर चल रहा है, जब कोई शेयर या कोई इंडेक्स जो है वो अप ट्रेंड में है, तो उसका अप ट्रेंड जो है वो आगे भी ऐसे ही कंटिन्यू रहने वाला है। और अगर कोई शेयर डाउन ट्रेंड में है तो उसका डाउन ट्रेंड ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा तब तक जब तक चार्ट पर ट्रेंड रिवर्सल ना आ जाए। लेकिन जब तक ट्रेंड रिवर्सल नहीं आता, जब तक ट्रेंड जो है रिवर्स नहीं होता, तब तक हम यही मान के चलेंगे कि वो ट्रेंड जो है आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। ये दोनों के बाद हमने बात की थी कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की, तो इसे ध्यान से समझिए, क्योंकि आगे जब भी हम पूरी तैयारी पर आएंगे या इसमें कोई भी इस चैनल में आगे कोई भी हम कंसेप्ट देखेंगे ना इस सीरीज में, तो ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला है। कदम कदम पर हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये टॉपिक जो है आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा ध्यान से समझना है। सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइन जो है हम हमेशा लाइन चार्ट पर मार्क करेंगे। डेली डेली चार्ट देख रहे हैं तो डेली के हिसाब से होगा, जैसे अभी हमारे सामने स्क्रीन पर चल रहा है। वीकली चार्ट देख रहे हैं तो सारा काम जो है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइन जो है वो भी सारी वीकली हिसाब से ही होंगी। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइन हमेशा हॉरिजॉन्टल लाइन होनी चाहिए। यहाँ पर हम कभी भी आड़ी टेढ़ी लाइनें जो है वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लिए नहीं खींचते हैं। अब जैसे बैंक निफ्टी में आप देख रहे हैं कि काफ़ी बड़ी रेजिस्टेंस का हाल फिलहाल में ही एक ब्रेकआउट हुआ है। अब ये बड़ी रेजिस्टेंस क्यों है? क्योंकि आप देख सकते हो कि यहाँ पर सबसे पहले एक बार यहाँ पर अक्टूबर 2021 में, उसके बाद दो बार यहाँ पर सितंबर में ही, सितंबर के महीने में ही दो बार टकराई और उसके बाद यहाँ पर अब जाकर जो है एक ब्रेकआउट हमारे को देखने को मिला है लगभग इसी हफ्ते या लास्ट हफ्ते में। अब बड़ी रेजिस्टेंस, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऐसी रेजिस्टेंस जहां से बार बार टकरा कर मार्केट यहां से करेक्शन दे रही हो, उस पॉइंट को हम कहते हैं बड़ा, उस पॉइंट को हम कहते हैं कि ये पॉइंट जो है ये बड़ी करेक्शन का पॉइंट है। या फिर उस पॉइंट से टकरा कर काफ़ी बड़ा ही हमारे को मार्केट में गिरावट देखने को मिली हो, तो वो पॉइंट भी जो है हमारा एक बड़ा सा जो है रेजिस्टेंस का पॉइंट बन जाता है। देखिए ऐसे तो आप जो है हर छोटी-छोटी लाइन पर, हर छोटे-छोटे पीक पर जो है आप लाइन डाल सकते हैं, हर छोटे-छोटे बॉटम पर आप लाइन डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे करके लाइनें डाल देंगे ना तो यहाँ पर आपको चार्ट में जो है ये हमारा ग्राफ नज़र नहीं आएगा, सिर्फ लाइंस का जो ये आपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइनें मार्क कर रखी है ना, उसका आपको यहाँ पर जाल नज़र आएगा और हम कोई भी कभी भी जो है एक सही से अच्छे तरीके का ट्रेड जो है हम नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें जो है चार्ट पर जब भी हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइनें खींच रहे हैं ना, तो वो हमें हमेशा मेजर लेवल्स पर ही मार्क करनी है। अच्छा, अब एक ये चीज़ है कि जब भी हम यहाँ पर लाइन मार्क कर देते हैं ना, तो याद रखिए कि ये जो है ये अप्रॉक्सीमेट लेवल्स हैं, ये कभी भी एक एग्जैक्ट लेवल्स नहीं होते और इन्हें एग्जैक्ट लेवल समझने की गलती भी मत कीजिएगा। ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है वो एक अप्रॉक्सीमेट लेवल जो है वो सब शो करते हैं। एक ये जोन होता है, इलाका होता है जहाँ से, जैसे अब यहाँ पर देखो कि आप यहाँ से एक सपोर्ट हमारे को देखने को मिला, ये एक इलाका है, ये इस रेंज से लेकर थोड़ा बहुत इस रेंज के आसपास यहाँ पर हमारे को जो है एक सपोर्ट, अच्छा खासा सपोर्ट जो है देखने को मिला है और मार्केट यहाँ से कितनी ज़बरदस्त रैली दिखा कर गई है। अगर जैसे मार्केट अब इस लेवल से ऊपर गई है तो इसका मतलब ये है कि जो पहले का फंसा हुआ है ना, जो पहले बेच रहा था, जब भी यहाँ पर मार्केट आती थी, जब भी ये बैंक निफ्टी का इंडेक्स आता था यहाँ पर, तो वो उसकी जो थी वो सेलिंग स्टार्ट हो जाती थी। और अब जब यहाँ पर हमारे को एक ब्रेकआउट देखने को मिला है ना, तो इसका मतलब ये है कि अब उसकी सारी सेलिंग जो थी ना मार्केट ने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब उससे भी कोई बड़ा जो है वो खरीदने वाला आ गया है। इसलिए रेजिस्टेंस का टूटना खरीदने का मौका और सपोर्ट का टूटना जो है बेचने का मौका होता है। ये भी ट्रेडिशनल चार्टिंग में लोग जो है रेजिस्टेंस के टूटने पर नहीं खरीदते हैं, वो खरीदते हैं जब प्राइस सपोर्ट के करीब आता है। मैं आपको कह रहा हूं कि आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको रेजिस्टेंस के टूटने पर खरीदना है और सपोर्ट के टूटने पर बेचना है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। And this is deviation from established traditional charting. So normal तरीके से अलग हम करने वाले हैं इस पूरी सीरीज में। अब सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइंस जो है ना आपको खुद मार्क करनी है, क्योंकि यहाँ तो मैं आप लोगों के लिए लाइंस मार्क कर दूंगा और करके दिखा दूंगा, ले, लेकिन जब आप खुद ड्रॉ करेंगे ना तो स्टार्टिंग में हो सकता है कि थोड़ी सी आप लोगों को कन्फ्यूजन हो जाए, क्योंकि आपको क्लियरिटी से समझ नहीं आएगा कि कौन सी लाइन मार्क करनी है और कौन सी नहीं करनी। याद रखिए, जो लाइन सबसे लॉजिकल लग रही है वही सबसे सही लाइन है। जैसा कि यहाँ पर हम इस केस में देख सकते हैं, ये लाइन जो थी सबसे लॉजिकल लग रही थी क्योंकि यहाँ से एक बड़ी मूव आई थी, और रेजिस्टेंस की लाइन जो थी ये ऊपर वाली जो हमने ये वाली मार्क कर रखी है, आप लोगों के सामने कर्सर है वहाँ पे नजर आ रहा होगा आपको, ये वाली लाइन जो है सबसे बड़ी रेजिस्टेंस थी क्योंकि सबसे ज़्यादा लॉजिकल लग रही थी। दो तीन बार यहाँ से मार्केट जो है वो टकराई है और काफ़ी और काफ़ी मेहनत मशक्क़त के बाद ही इस लाइन के ऊपर पार कर पाई है बैंक निफ्टी का चार्ट। अच्छा, अब एक चीज़ मैं आप लोगों को ब्रेकआउट के रिगार्डिंग बता दूं कि ब्रेकआउट जो है, जैसे ये लाइन है हमारे सामने पीएनबी का चार्ट है और यहाँ पर हाल ही में एक ब्रेकआउट आया है और आप देख सकते हो कि यहाँ पर ब्रेकआउट का लेवल जो था वो था लगभग छियानवे छियालीस रुपये का, फोर्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास, और अभी शेयर का प्राइस चल रहा है लाइव मार्केट में फोर्टी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के आसपास। तो ये अब जो है अपने ब्रेकआउट लेवल से काफ़ी अच्छे खासे ऊपर है। अगर कोई भी ब्रेकआउट का लेवल के बिल्कुल आसपास ही रहेगी ना, यानी कि फोर्टी सिक्स पॉइंट, जैसे फोर्टी सिक्स के आसपास हमारा ब्रेकआउट हुआ और फोर्टी सिक्स पॉइंट टेन के आसपास चल रही है, तो उसे हम जो है ब्रेकआउट नहीं मानेंगे। हमारे को ना ब्रेकआउट के लेवल से थोड़ा डिसाइसिव तरीके से ऊपर होना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बताया ना ये एक रेंज होती है, ये आपको एक अप्रोक्सीमेट लेवल दिखाती है, कभी भी एग्जैक्ट लेवल्स नहीं दिखाती। तो इसलिए हमारे को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट के ऊपर हमारे को बंदी आनी चाहिए, तभी हम उसे एक रियल में एक ब्रेकआउट मानेंगे। नहीं तो अभी हम उसे जो है, अगर ये बिल्कुल यहीं आसपास ही बंद होता ना तो इसे हम कहते एक टेंटेटिव ब्रेकआउट, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि ब्रेकआउट आएगा लेकिन अभी हम इसके बारे में श्योर नहीं है। जहां पर भी हल्का सा डाउट होना कि ब्रेकआउट है या नहीं है, तो हमें वेट करना होगा। एक से दो दिन वेट कर लो, कोई बात नहीं, एक रुपये महंगा ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें भी, हमें कभी भी ना गलत ट्रेडिंग नहीं करनी है। मार्केट में महंगा खरीदने से डरना नहीं है। सपोज मैं अभी आप लोगों के सामने एक एग्जांपल लेकर आता हूँ।
और इसमें देखते हैं हम थोड़ा सा इसका वीकली चार्ट, ताकि आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाए। महंगा खरीदने से हमारे को क्यों नहीं डरना? देखो रिस्क हमारा ना हर लेवल पर वही है। अगर यहाँ पर देखो, अगर हमने ये अडानी पावर का शेयर सौ रुपये पर खरीदा और पाँच रुपये नीचे का स्टॉप लॉस लगाया तो भी हमारा रिस्क जो है वो पाँच रुपये का है। और अगर तीन सौ बीस रुपये पर खरीद कर और तीन सौ पंद्रह रुपये का स्टॉप लॉस लगाया तो भी हमारा जो रिस्क है वो अभी भी पाँच रुपये का ही है। तो अब आप यहाँ पर देखो कि प्राइस कुछ भी हो, हमें उससे क्या फ़र्क पड़ता है। प्राइस सस्ता हो महंगा हो, ऐसा सस्ता महंगा पहली बात तो कोई चीज़ नहीं होती। हमारे को क्या पता कि वो शेयर जो आज हमारे को अडानी पावर का शेयर तीन सौ बत्तीस रुपये का नज़र आ रहा है, वो कल को आने वाले एक दो साल बाद वो दो हज़ार रुपये का भी शेयर हो सकता है। तो तब हमारे को ये तीन सौ का लेवल भी जो है वो काफ़ी सस्ता लगेगा। और अगर आप यहाँ पर देखोगे कि पिछले साल के आसपास जो था इसका छब्बीस सत्ताईस रुपये का प्राइस था, मार्च 2020 में दो साल पहले इसका छब्बीस रुपये का प्राइस था, तब हमारे को ये छब्बीस रुपये काफ़ी सस्ता लग रहा था और उसके मुकाबले में आज ये तीन सौ रुपये भी काफ़ी ज़्यादा महंगा लग रहा है। अब ये जो सस्ता महंगा होता है ना, इसे हम कहते हैं प्राइस बायसनेस, कि रेट महंगा हो गया अगर वो ज़्यादा हो गया तो, और पचास सौ रुपये वाला शेयर है तो वो सस्ता लगेगा। आमतौर पर ना महंगे शेयर्स से सब लोग हाथ लगाने से डरते हैं, यानी कि उन शेयर्स में ना वीक हैंड्स हाथ लगाते ही नहीं है, और जो भी हाथ लगाता है वो केवल मजबूत हाथ ही होते हैं। इसमें एंट्री जो है वो मजबूत हाथ एंट्री करते हैं, इसलिए प्राइस क्या है उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही पड़ना चाहिए। हम 200 पर भी ले लेंगे, 500 पर भी ले लेंगे, 2000 पर भी ले लेंगे और 5000 पर भी ले लेंगे। हमें सिर्फ ध्यान रखना है तो वो रखना है कि रिस्क टू रिवॉर्ड हमारे फेवर में होना चाहिए। फिर हम किसी भी रेट पर जो है एंट्री कर सकते हैं, किसी भी रेट पर हम खरीद सकते हैं। और वैसे मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ कहा ही था कि खेल जो है टैक्टिक्स का नहीं है, खेल है रिस्क रिवॉर्ड का। और उसका मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल भी दिया था अपने पापा के, जो उन्होंने अडानी ग्रीन का शेयर ले रखा था, उसमें उन्होंने दो सौ रुपये के आसपास, वैसे आप लास्ट वीडियो में जाकर देखना आपको वो एग्जाम्पल जो है अच्छे तरीके से समझ आएगा, क्योंकि उस वीडियो में मैंने डिटेल में समझा रखा है। तो उन्होंने वो शेयर अस्सी रुपये पर खरीद के दो सौ रुपये के आसपास बेचा था, लेकिन उसके बाद ना उन्होंने आठ सौ नौ सौ के आसपास दोबारा एंट्री कर ली। अब उनके हिसाब से अगर यही चीज़ देखें तो महंगा तो तब भी था। अब दो सौ रुपये का जिसने शेयर बेचा उसकी हालत थोड़ी होती है कि भाई वो आठ सौ नौ सौ रुपये पर वही शेयर जो है तीन महीने बाद ही खरीद लेगा। लेकिन फिर भी उन्होंने हिम्मत करके वहाँ पे ख़रीदा, उन्होंने ये सारी चीज़ों को एनालाइज किया, उन्होंने ये नहीं देखा कि शेयर जो है महंगा चल रहा है या सस्ता चल रहा है, उन्हें तो लगा कि हाँ भाई एंट्री करने का टाइम है तो उन्होंने कर ली, और उसके बाद वहाँ से भी उन्होंने पैसा जो था अपना एटलीस्ट डबल कर ही लिया। सब लोग पता क्या पैटर्न्स खोजते हैं, इंडिकेटर्स लगाकर ना जाने क्या-क्या देखते रहते हैं, लेकिन इन सब चीज़ों से तब तक कुछ हासिल नहीं होगा जब तक आप रिस्क रिवॉर्ड को नहीं समझेंगे। तो रिस्क रिवॉर्ड को कैसे देखा जाता है ये सब मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा।
तो अब आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको कभी भी महंगा खरीदने से ना डरना नहीं है, आपको सस्ता खरीदने से डरना है। जिसमें लोग कहते हैं ना कि ये कहाँ ही जाएगा और कितना ही गिरेगा, इतना तो पिटा हुआ शेयर है, उसमें लगाने से डरना है, क्योंकि वही शेयर जो है आपकी पूरी कैपिटल उड़ा कर ले जा सकता है। आज अगर मैं आपको बोलूँ ना कि आयशर मोटर खरीद लो, कोई नहीं लेगा, हिम्मत ही नहीं पड़ेगी किसी की। लेकिन वहीं अगर मैं आप लोगों को कह दूँ ना कि फ्यूचर्स का कोई शेयर ले लो, फ्यूचर कंपनी का, जैसे मान लो फ्यूचर रिटेल हो गया या फ्यूचर एंटरप्राइजेज हो गया, अब उनको लगेगा यार ये डेढ़ दो रुपए का शेयर है और कितना ही गिर जाएगा, तो उसमें ना हज़ार शेयर ले लेते हैं। अब हज़ार शेयर आपने लिए और उसी हिसाब से अगर आप इसमें आयशर मोटर में अगर इन्वेस्ट कर लो तो आप देखो उसमें आपकी चाहे क्वांटिटी कम आएगी, लेकिन वहां पर गिरने के चांसेस भी कम है। अब ये एक रुपये सत्तर पैसे का भी फिलहाल जो है इसका रेट चल रहा है। ये आप देखो कि कहाँ से कहाँ गिरता हुआ आया, लगभग एक सौ चालीस एक सौ तीस रुपये का था। और अगर और हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो आप देख सकते हो कि कहाँ से गिरता हुआ आया है ये शेयर। साढ़े छः सौ, सात सौ, आठ सौ रुपये से भी ऊपर का शेयर था और आज की डेट में जो है एक रुपये सत्तर पैसे का रह गया है। ऐसे ही अगर आज मैं आपको बोलूँ ना कि येस बैंक ले लो, सब ले लेंगे और दो चार रुपये ऊपर जो है ऑलमोस्ट सब अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। लेकिन यही आज अगर वो सौ पर आ गया ना तो इसे कोई हाथ नहीं लगाएगा। क्यों? क्योंकि सत्रह रुपये के आसपास का शेयर एकदम से सौ हो गया, बहुत महंगा हो गया यार, थोड़ा गिरेगा तब ले लूंगा, और फिर बस वो देखता ही रह जाएगा। और ये ना एक एग्जांपल है, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आज आप येस बैंक का शेयर ले लो। तो एक बार मैं फिर भी दिखा देता हूँ आपको इसका चार्ट। ये है हमारे सामने येस बैंक का वीकली चार्ट। अब इसमें आप जो है मेजर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सबसे पहले आप मुझे मार्क करके बताओ कहाँ पे मिलेगा। अपने अपने चार्ट में ना मार्क करना अपने हिसाब से। यहाँ पे ही वीडियो को आपने पॉज करना है और उसके बाद यहाँ आपको एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइनें जो है वो मार्क करनी है। सिर्फ एक एक लाइन मार्क करनी है मेजर सपोर्ट और मेजर रेजिस्टेंस की। मैं आप लोगों को दो मिनट का टाइम देता हूँ, आप एक बार इसमें मार्क कर लीजिए, या आप एक काम कीजिए, वीडियो को अगर ईमानदारी से आपने काम करना है ना तो यहीं पे वीडियो को पॉज कीजिए और यहाँ पर एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइन येस बैंक के चार्ट पर जो है अभी मार्क करें। वीकली बेसिस पर आपने मार्क करनी है। चलिए ये चीज़ भी आपको मैं बता देता हूँ, वीकली बेसिस पर आप एक एक लाइन मार्क करके देखें और फिर उसके बाद ये वीडियो को आगे प्ले करें और देखें कि आपका लेवल जो है वो सही मार्क हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए हमारे हिसाब से बनता है यहाँ पर, एक बार मैं वॉल्यूम को भी थोड़ा थोड़ा छुपा देता हूँ ताकि हमारे को और अच्छे से नज़र आए। तो हमारी एक मेजर रेजिस्टेंस जो है वो बनती है यहाँ उन्नीस रुपये के आसपास और एक मेजर सपोर्ट जो है वो बनता है यहाँ ग्यारह रुपये के आसपास। तो मेरे हिसाब से जो है ये वाले एक कुछ लेवल हैं जो आप लोगों के सामने, अगर आप मेजर लेवल मार्क करेंगे ना तो आपके सामने ये उन्नीस रुपये और लगभग ग्यारह रुपये के आसपास के लेवल जो हैं आप लोगों को मिलने चाहिए। उन्नीस रुपये की नियर बाय रेजिस्टेंस है, मेजर रेजिस्टेंस, और ग्यारह रुपये के आसपास का एक मेजर सपोर्ट है यहाँ पर। बाकी छोटे छोटे मार्क करना चाहो तो आप कितने ही सारे कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर जैसा मैंने आपको बताया कि आपको हमेशा मेजर लेवल्स ही मार्क करने हैं। अब सवाल है कि स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, और इसमें आपको बड़े ध्यान से सुनना है और साथ ही में नोट्स भी बनाने हैं। अब स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, क्योंकि निकलने का रास्ता ना पहले से पता होना चाहिए। How to exit is more important than how to enter a trade. Trade तो ले लिया, लेकिन निकले कैसे ये देखना ज़्यादा ज़रूरी है। तो निकलने का तरीका है स्टॉप लॉस, और स्टॉप लॉस का तरीका है A T R, average true range. ये चार्टिंग इंडिकेटर आपको हर सॉफ्टवेयर में फ्री में, फ्री हो या पेड हो, उसमें मिल जाएगा। ए टी आर का यूज़ करके हम रखेंगे स्टॉप लॉस। ए टी आर आपको इस टाइप से लगाना है। सबसे पहले आपको यहाँ इंडिकेटर्स में जाना है। इंडिकेटर्स में गए, जैसे यहाँ पे मैं अभी ट्रेडिंग व्यू यूज़ कर रहा हूँ, तो आपको इसी टाइप से आपके जो भी इंडिकेटर का सिंबल होगा ना उसमें आपको जाना है और यहाँ पर सर्च करना है A T R, average true range. यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और बस आपको ना इस टाइप से आपके ग्राफ के नीचे एक और लाइन आपको नजर आ जाएगी। ये लाइन जो है ये है ए टी आर की लाइन। अब ये ए टी आर आपको बताएगा कि स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए। देखिए स्टॉप लॉस हमारे को ना हमेशा कायदे का रखना चाहिए, और अगले और अगर स्टॉप लॉस सही होगा ना तो इसके रिजल्ट्स भी हमारे पास सही आएंगे। स्टॉप लॉस समझ आएगा तभी रिस्क रिवॉर्ड जो है वो अपने आप समझ आ जाएगा। अब ए टी आर में आपको क्या करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ए टी आर जो है four R fourteen R M A क्या है, तो हमारे को यहाँ पर लेंथ जो है यहाँ टेंथ पीरियड की कर देनी है, यानी कि हमारे को ए टी आर देखना है टेन पीरियड का। अब हम किसी और शेयर पर जाते हैं ताकि हमारे को ए टी आर की वैल्यू जो है अच्छे से नज़र आए। तो सपोज कीजिए हम चलते हैं यहाँ रिलायंस के चार्ट पर। ये है देखो, अब थोड़ा उबड़ खाबड़ नजर आया ना हमारे को ए टी आर का चार्ट भी, वहाँ तो बिल्कुल एकदम लाइन प्लेन हो गई थी। तो ये आ गया हमारे पास ए टी आर दस पीरियड का। अब पीरियड का क्या मतलब होता है, दस पीरियड का मतलब है कि अगर आप डेली चार्ट्स देख रहे हैं, अब सपोज कीजिए कि आप यहाँ पर डेली चार्ट देख रहे हैं, तो ए टी आर दस पीरियड का मतलब होगा पिछले दस दिनों का, यानी कि पिछली जो दस कैंडल्स है ना उसका ए टी आर। अब यही अगर हम वीकली चार्ट्स पर आएंगे ना तो वीकली चार्ट्स पर हो जाएगा यानी कि पिछले दस हफ्तों का। अब यहाँ क्योंकि हम वीकली चार्ट देख रहे हैं तो यहाँ पर अब एक एक कैंडल जो है वो एक एक प्राइस जो आता है वो एक एक वीक का आता है। तो पिछले दस पीरियड यानी कि दस हफ्तों का जो है वो एटीआर की वैल्यू आएगी। ऐसे ही अगर हम मंथली देखेंगे तो हमारे पास 10 महीनों का एटीआर की वैल्यू आएगी। और अगर हम यहीं पे इंट्राडे चार्ट्स देखेंगे ना, जैसे हमने 15 मिनट का कोई चार्ट देख लिया, तो पिछले 10 15-15 मिनट की जो कैंडल्स है ना, एक बार मैं आपको कैंडल स्टिक चार्ट पे दिखाता हूँ, आपको इससे थोड़ा ज़्यादा बेटर समझ आएगा। ये पिछली जो 10 कैंडल्स है ना, उसके एटीआर की वैल्यू आएगी। और ये ऑटोमेटिकली ना, जैसे आप चार्ट का टाइम फ्रेम जो है चेंज करेंगे ना, ये ऑटोमेटिकली एटीआर की वैल्यू जो है ना ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके और चेंज हो जाएंगी। अब जैसे ही आप किसी भी टाइम फ्रेम पर, जैसे मान लीजिए अभी हमने एक बार डेली चार्ट पर ही चलते हैं। अब ये है आज का 21 नवंबर 2022 का, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वहाँ पर आप देख सकते हो कि रिलायंस का अभी फ़िलहाल प्राइस जो चल रहा है वो चल रहा है पच्चीस पच्चीस सौ छप्पन रुपये के आसपास, और एटीआर की वैल्यू आ रही है फोर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड। और ये जो 44 की वैल्यू है ना, ये है एक कायदे का स्टॉप लॉस। अब ये एटीआर क्या है? एटीआर का मतलब है कि एक दिन में एवरेज में ये शेयर कितनी उछल कूद करता है, यानी कि कितना मूव करता है एक दिन के अंदर ये शेयर। और इसे हम 10 दिन की एवरेज की मूवमेंट जो है निकाल पाएंगे, क्योंकि हमने 10 दिन की एटीआर निकाली है, तो 10 दिन की जो इसकी उछल कूद है ना, उसका एक एवरेज हम रेंज निकाल पाएंगे कि कितना इसका हाई होता है और कितना लो होता है। इस रेंज को जो है पिछले 10 दिनों की हम कैलकुलेट करेंगे और उसका एक एवरेज में निकल के आएगी। इसका मतलब है कि आपको स्टॉप लॉस जो है एटीआर की वैल्यू का रखना है। अब मान लो आपने कोई शेयर जो था 412 का लिया और 410 रुपये पर आपने स्टॉप लॉस रखा, हल्की फुल्की सी हवा का झोंका आया और आपका स्टॉप लॉस ले गया। उसके बाद शेयर हो गया मान लो 500 रुपये और आप देखते ही रह गए। अब सपोज करो जैसे हमने यही शेयर लिया, तो हमारे सामने है जैसे रिलायंस का शेयर, हमने अभी फिलहाल इसका प्राइस चल रहा है पच्चीस सौ पचास रुपये के आसपास और इसका एटीआर की वैल्यू है फोर्टी फोर रुपीज़, यानी कि अब हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए जो इसमें मार्केट रेट या फिर जो क्लोजिंग प्राइस है, क्योंकि हमने ट्रेड जो है वो क्लोजिंग प्राइस पर लेना है, जो इसका मार्केट रेट चल रहा है ना उसमें से एटीआर की वैल्यू को जो है हम डिडक्ट करेंगे, यानी कि पच्चीस सौ पचास रुपये का शेयर चल रहा है उसमें से हम चवालीस रुपये निकाल देंगे, तो हमारा स्टॉप लॉस होगा अराउंड दो पच्चीस सौ पाँच रुपये के आसपास का। तो इस टाइप से आपको जो है स्टॉप लॉस सेट करना है एटीआर की वैल्यू के हिसाब से। आपको क्या करना है, जो भी प्राइस चल रहा होगा उसमें से जो एटीआर की वैल्यू होगी ना उस दिन की, मान लो आपने, मैं जैसे किसी और शेयर में बता देता हूँ, किसी और टाइम में, जैसे 23 अगस्त 2022 को इसका शेयर था, क्लोजिंग प्राइस था छब्बीस सौ छियालीस रुपये के आसपास और उसमें एटीआर की वैल्यू थी दस अड़तालीस रुपये की। तो अब हम इसमें से ट्वेंटी सिक्स फोर्टी सिक्स में से अड़तालीस रुपये हम निकाल देंगे, यानी कि डिडक्ट करेंगे, तो उसमें से अब हमारा स्टॉप लॉस जो आएगा वो आएगा ऑलमोस्ट पच्चीस सौ सतानवे, पच्चीस सौ अठानवे रुपये का। तो हमारे को क्या करना है, अब आप समझ ही जाओगे कि, और नोट भी बना लेना इसका कि हमारे को स्टॉप लॉस कैसे लगाना है। स्टॉप लॉस लगाना है हमारे को प्राइस में से एटीआर की वैल्यू डिडक्ट करेंगे वो जो ले, जो नेट हमारा अमाउंट आएगा ना, जो हमारा नेट प्राइस आएगा, वो होगा हमारा स्टॉप लॉस का अमाउंट, वो होगी हमारी स्टॉप लॉस की वैल्यू। यानी कि अब हमारे का जैसे एटीआर की वैल्यू को आप जो है स्टॉप लॉस मान सकते हैं। अब मान लीजिए आपने कोई सौ रुपये का शेयर लिया, उसमें दो रुपये का एटीआर की वैल्यू है, उस टाइम एटीआर की वैल्यू है दो रुपये, तो आपको दो रुपये का स्टॉप लॉस रखना है। कई बार ऐसा लगेगा कि स्टॉप लॉस बड़े हैं, कोई बात नहीं, आप क्वांटिटी अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस में कोई घपला नहीं करना है, कोई गड़बड़ नहीं करनी है। स्टॉप लॉस बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। सो अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पर ट्रेड कर रहे हैं ना, तो स्टॉप लॉस आपका एटीआर की दूरी पर ही होना चाहिए। अब ये जो हम चर्चा कर रहे हैं ना stop loss, ATR, support and resistance के बारे में, ये सारी ना एक बेसिक चीज़ें हैं और जितना भी हम अगर काम करेंगे ना आगे की वीडियोस में, तो उनके लिए ये सारे जो हैं, ये सारा जो अभी हमने सपोर्ट, रेजिस्टेंस, एटीआर ये सारी चीज़ें देखी ना, ये सब बेसिक कंसेप्ट्स है। स्टार्टिंग में आपको करना है, स्टार्टिंग में आपको एक काम करना है, सिर्फ स्विंग ट्रेडिंग और उसके अभी हम जो चर्चा करेंगे उसके ऊपर फोकस करना है। लेकिन स्विंग ट्रेडिंग में ये चीज़ें हम यूज़ नहीं करने वाले हैं, मैं आपको लोगों को पहले बता देता हूँ। ये है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में, अगर उसके हिसाब से आप ट्रेड कर रहे हैं तो हमारे को स्टॉप लॉस वो लगाना है। लेकिन स्विंग ट्रेडिंग में आज जो हम कंसेप्ट समझने वाले हैं, सीखने वाले ना, उसमें हम ये चीज़ें यूज़ नहीं करेंगे। उसके अपने अलग कंसेप्ट्स हैं जो मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, बट पहले ये बेसिक चीज़ें आप लोगों को जानना ज़रूरी है। और डिटेल में सबके ट्रेडिंग सिस्टम जो है मैं आपको आगे आने वाली वीडियोस में एक एक का ट्रेडिंग सिस्टम मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो चैनल के साथ ज़रूर बने रहिए। एक और चीज़ सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, देखो हर कोई ना अपना इन्वेस्टमेंट ज़रूर करता है और साथ में अगर आपने ये स्विंग ट्रेडिंग करनी है तो आपको ना दो डीमैट अकाउंट अलग-अलग कंपनियों के पास होने चाहिए। एक अकाउंट में आपको करना है स्विंग ट्रेडिंग या जिस भी टाइप की आप ट्रेडिंग करेंगे, और एक अकाउंट में आपको करनी है अपनी इन्वेस्टमेंट। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो हर एक का होना चाहिए, तो एक पोर्टफोलियो में तो आपने सिर्फ पैसा लगाकर छोड़ देना है, इन्वेस्टमेंट करनी है। उस पैसे को आपने ट्रेडिंग में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। और अगर आप एक ही अकाउंट में इन्वेस्टमेंट भी और ट्रेडिंग करेंगे ना, तो वो आपका पैसा जो है थोड़े टाइम बाद वो मिल जाएगा और आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपने कौन कितना पैसा आपने इन्वेस्टमेंट के लिए रखा था और कितना ट्रेडिंग के लिए निकाला था। सो इस चीज़ के लिए आपको जो है दो डीमैट अकाउंट एटलीस्ट होने चाहिए, एक आपका ट्रेडिंग के पर्पज़ से और एक आपका इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से। और अगर आपने सिर्फ एक ही डीमैट अकाउंट बना रखा है तो, या एक भी नहीं है तो आपको डीमैट अकाउंट का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे जाकर अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। अब एटीआर जो है डिफरेंट टाइम फ्रेम पर हो सकता है। सबसे पहले हम एटीआर की वैल्यू देखते हैं कि एटीआर की वैल्यू निकलती कैसे है। एटीआर होता है हाई माइनस लो, यानी जितना ज़्यादा शेयर वॉलेटाइल होगा ना उतनी ज़्यादा एटीआर की वैल्यू होगी।
और डिफरेंट टाइम फ्रेम में हम एटीआर को कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो जैसा अभी आपके सामने रिलायंस की आप देख सकते हो कि डेली चार्ट पर इसमें एटीआर की वैल्यू है 44। अब इसे अगर हम वीकली चार्ट कर देंगे ना तो आपको इसमें एटीआर की वैल्यू जो है अपने आप चेंज नज़र आ जाएगी। अब देखो प्राइस तो अभी भी वही चल रहा है, लेकिन अब यहाँ पर वीकली चार्ट के हिसाब से एटीआर की वैल्यू आ गई एक सौ तीन रुपये। तो आप जिस भी टाइम फ्रेम पर काम कर रहे हैं ना उसके हिसाब से ही आपको एटीआर की वैल्यू मार्क करनी है, उसके हिसाब से ही आपको स्टॉप लॉस जो है अपना मेजर करके चलना है। अब आपको करना क्या है, जब भी आप ये वीडियो देखें ना उसके बाद तुरंत जो आपने 25 स्टॉक्स की लिस्ट बना रखी है उस पर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइंस मार्क करनी है, और साथ ही में क्या करना है और कौन सा ट्रेंड चल रहा है ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को नोट करनी है। ऐसा नहीं कि मुंह जबानी आपने सारे याद कर लिया, भाई मैंने ये देख लिया इसके यहाँ पे स्टॉप लॉस होना चाहिए, नहीं। आप आज देखोगे दो दिन बाद आप ये भूल जाओगे आपने स्टॉप लॉस कहाँ देखा था या कहाँ पे आपको मार्क करना चाहिए था। सो इसलिए आपको जो है stop loss, support and resistance की लाइनें जो है वो मार्क करनी है। और इसमें आपको करना कहाँ है, डेली चार्ट के हिसाब से। डेली चार्ट जैसे अभी हमारे एक ये लाइन है चल रही है सपोर्ट की, और इसमें रिलायंस के शेयर में हमारा एक ये रेजिस्टेंस के लेवल है। तो आपको इस टाइप से जो है ना अपनी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइंस मार्क करनी है, जितने भी 25 शेयर्स की जो भी आपने लिस्ट बना रखी है ना उनके साथ। अगर आप लोगों को लिस्ट कैसे बनानी है इसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप इस इस सीरीज़ का जो फर्स्ट पार्ट है ना आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल ही जाएगा। मैं आपके सामने एक चार्ट पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लाइनें मार्क करके दिखा देता हूँ। तो मैं आपके सामने चलिए किसी और चार्ट पर मार्क करते हैं, टीसीएस के चार्ट पर हम मार्क कर देते हैं। टीसीएस के वीकली चार्ट पर, ओहो यहाँ तो पहले से ही मार्क है, चलिए कोई बात नहीं, एक बार हम कोई और शेयर ले लेते हैं। सपोज हमने ले लिया अपोलो टायर, इसमें ठीक है, इसमें मार्क करके दिखाते हैं हम। अब ये चल रहा है हमारे सामने वीकली चार्ट, और अब हमने यहाँ लगाई सबसे पहले एक रेजिस्टेंस की लाइन आई लगभग यहाँ पर, ठीक है जी। ये आ गई हमारी एक रेजिस्टेंस की लाइन जो नियर बाय रेजिस्टेंस है इस शेयर के। उसके अलावा सपोर्ट अगर हम मार्क करें तो ये है एक इसका मेजर सपोर्ट, क्योंकि ये मेजर इसलिए क्योंकि यहाँ से अभी फ़िलहाल में ये जून 2022 में टकरा कर सपोर्ट लेकर काफ़ी बड़ी हमारे को रैली देखने को मिली थी। और उसके अलावा एक मेजर सपोर्ट है हमारा इस लेवल के आसपास, और उसके बाद है एक ये वाला। तो इस टाइप से आपको बिना जितनी लिस्ट है उसमें आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइन मार्क करनी है। ये वाले को आप छोड़ भी सकते हो, लेकिन यहाँ पर क्योंकि थोड़ी सी हमारे को रैली देखने को मिली थी तो इसलिए मैंने ये वाला भी मार्क करा है।
तो इस टाइप से आपको जितनी भी लिस्ट है ना, सब में सारे एक एक स्टॉक में आपको ऐसे ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइंस मार्क करनी है। ट्रेंड क्या चल रहा है ये भी आप चीज़ें देख सकते हो। ये देखो, ये अप ट्रेंड में चल रहा था शेयर, उसके बाद ये थोड़ा कंसोलिडेशन हो गया, एक रेंज में आ गया और उसके बाद फिर से इसने ब्रेकआउट दिया था। तो आप देख सकते हो कैसे ये शेयर चला है। अब आपको भी जितने आपके लिस्ट है ना उसमें सारे जो भी आपने शेयर ले रखे हैं, ज़रूरी नहीं है ये अपोलो टायर या जो जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ वही हूँ आपकी लिस्ट में। जो भी लिस्ट में आपके शेयर है ना उसके ऊपर ऐसे ही आपको ट्रेंड भी चेकआउट करना है कि कैसा ट्रेंड चल रहा है। चलिए, अब तक I hope आप लोगों को सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं स्विंग ट्रेडिंग के कंसेप्ट्स के ऊपर। एक और चीज़, स्टॉप लॉस और एटीआर आपको क्लोजिंग बेसिस पर रखने हैं, यानी कि स्टॉप लॉस जो है, जो प्राइस चल रहा है, जब ये मार्केट क्लोज होने वाली होगी या क्लोजिंग प्राइस जो आएगा ना उसके हिसाब से आपको एटीआर की वैल्यू डिडक्ट करके चलना है। अब सीधे चलते हैं स्विंग ट्रेडिंग की तरफ और इस सिस्टम का नाम है एस वन। तो कमर कस लेते हैं और अब हम देखते हैं स्विंग ट्रेडिंग के कंसेप्ट को। अब ये स्विंग ट्रेडिंग क्या होता है, इतनी देर से स्विंग ट्रेडिंग स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं, इस बला का नाम है ये स्विंग ट्रेडिंग। देखिए, हर ट्रेंड में ना छोटे छोटे स्विंग्स आते हैं, जैसा कि अब आप देख सकते हैं कि ये हमारे सामने अपोलो टायर का शेयर ही खुला हुआ है। ये है छोटा सा स्विंग, ये ऊपर गया, ये नीचे गया, ये फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, ये फिर ऊपर गया। ये जो छोटे छोटे स्विंग्स है ना, ये हमारे को पकड़ने हैं। ट्रेंड के बारे में हमने सब कुछ डिटेल में ऑलरेडी इस वीडियो में देख रखा है। अब हर ट्रेंड में के भीतर ये जैसे छोटे छोटे मूव्स आते हैं ना, कभी ट्रेंड की तरफ आते हैं तो कभी ट्रेंड के अगेंस्ट आते हैं। स्विंग is a, अब स्विंग का मतलब क्या होता है? Swing is a small short segment of the trend which is unidirectional, यानी कि ये एक छोटा सा ट्रेंड होता है, एक बड़े ट्रेंड के बीच में एक छोटा सा ट्रेंड जो केवल एक ही डायरेक्शन में ऑलमोस्ट चलता है। स्विंग ट्रेडिंग में हम कहते हैं कि हमें ट्रेंड से कुछ भी लेना देना नहीं है, ट्रेंड जाए भाड़ में, हमारे को कोई फर्क नहीं पड़ता ट्रेंड कैसा चल रहा है, अप ट्रेंड चल रहा है, लो ट्रेंड चल रहा है, डाउन ट्रेंड चल रहा है, कंसोलिडेशन चल रही है, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। बस इसमें हमें ट्रेंड का जो छोटा सा ये स्विंग आता है ना, इसमें हमें पकड़ना है और इसमें पैसा बनाना है। हमने तो बस स्टॉक लिया, तीन चार दिन रखा और उसके बाद चुप करके बेच कर बेच बाच कर निकल गए, और पूरा ट्रेंड किस साइड है, ऊपर है नीचे है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। अब हमें ऐसा क्यों करना है? देखो, नए ट्रेडर को ना कॉन्फिडेंस की ज़रूरत होती है। नया ट्रेडर ना बार बार वैलिडेशन चाहता है कि वो जो काम कर रहा है वो सही है। तो नए ट्रेडर को स्विंग कर स्विंग ट्रेड करके ना छोटे छोटे प्रॉफिट करने से, छोटे छोटे प्रॉफिट जैसे मिलेंगे ना, उससे मोटिवेशन और साथ ही में कॉन्फिडेंस भी मिलता है। ऊपर से मार्केट कैसे बिहेव करती है, ऊपर के ऊपर नीचे कैसे होती है, माइंडसेट कैसा रहता है जब आप प्रैक्टिकली ट्रेड करेंगे, ये सब चीज़ें ना आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से ही पता चलती हैं और इसके लिए बेस्ट वे है स्विंग ट्रेडिंग। तो हमें बस छोटे से मूव को कैच करना है और पैसा बनाना है।
इसमें जो हम चीज़ यूज़ करने वाले हैं ना, वो करने वाले हैं कैंडल स्टिक, क्योंकि कैंडल स्टिक चार्ट जो है ना, विजुअल्स काफ़ी इम्पैक्ट और ज़बरदस्त होता है। लाइन चार्ट देखो कितना बोरिंग लग रहा है, है कोई मज़ा? और इसी में अगर हम कैंडल स्टिक चार्ट पर आ जाए ना, अब देखो कैंडल स्टिक चार्ट देखो एकदम ऐसा लगता है जैसे बल्ब जला दिया। हमारे को कुछ रंग बिरंगी सी लाइनें नज़र आती हैं, कभी हरी कभी लाल, और उसके बाद हमारे को इतनी लंबी लंबी चीज़ें नज़र आती हैं, हमारे को काफ़ी ना अच्छा सा अट्रैक्टिव लगता है। अब कैंडल स्टिक चार्ट ही क्यों? क्योंकि उसके ज़रिए ना हम सबसे बढ़िया टाइमिंग जो है वो कर सकते हैं। चलिए अब जो मैं बताने जा रहा हूँ उसे बड़े ध्यान से सुनिए, नोट्स बना लीजिए, क्योंकि अब काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं मैं आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूँ। अगर आपने इस पर सही से काम किया ना तो this can change your life. Swing trading is very powerful. Swing trading के सीक्रेट्स बताने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि इन सीक्रेट्स के अलावा और भी आपको ढेरों मेथड्स मिल जाएंगे, लेकिन आप मान कर चलिए कि ये सारे मेथड्स जो हम आज डिस्कस करेंगे ना वो सब ट्राइड हैं, टेस्टेड है और साथ ही में मोस्ट इम्पॉर्टेंटली रिजल्ट ओरिएंटेड भी हैं। तो इन मेथड्स को ना आप खुद से भी बैक टेस्ट करके देख सकते हैं। वैसे इसके ऊपर ना काफ़ी अच्छा, काफ़ी मतलब एग्जांपल्स लेकर काम किया गया है और साथ ही में इसको बैक टेस्टिंग करने के बाद आपको इम्प्लीमेंट भी करना है। सबसे पहले मैं आपको ना एक बार कैंडलस्टिक के बेसिक्स बता देता हूँ और फिर मैं आपके साथ ये मेथड्स भी शेयर करूँगा और मैं आपको दूंगा वो छः पैटर्न्स जिनकी स्ट्राइक रेट जो है ना पैंसठ परसेंट से भी ज़्यादा है। चलिए पहले एक बार कैंडलस्टिक के बारे में कुछ बेसिक्स जो है देख लेते हैं। जिन्हें कैंडलस्टिक क्या है वो इस वीडियो को, इस पार्ट को जो है थोड़ा सा आगे फॉरवर्ड कर सकते हैं, क्योंकि जिनको नहीं पता उनके लिए एक छोटा सा ब्रीफ हो जाएगा। ये है फ्रेंड्स कैंडल। ये आप लोगों के सामने लाल पील, ये लाल और ये हरे रंग की जो कैंडल है ना, ये जो लंबी सी नजर आ रही है, ये होती है एक कैंडल। इसमें ना दो पार्ट होते हैं, एक होती है ये बॉडी, जैसा कि आप ये रेड कैंडल पे देख सकते हैं, ये इतना बड़ा जो कवर्ड एरिया है ना, इसे कहते हैं बॉडी। और ऊपर और नीचे आपको छोटी छोटी डंडियां नजर आएंगी, इसे कहते हैं हम विक्स। अब ये क्या होता है, जैसे अब रेड कैंडल बनती है तो यानी कि ये इस प्राइस पर ओपन हुई थी। अब आपको ये चीज़ें ध्यान से समझनी है कि रेड कैंडल तब बनती है जब ओपन का प्राइस क्लोज प्राइस से ज़्यादा होता है। सपोज कीजिए जैसे अब यहाँ पे इस एग्जांपल में ये प्राइस ओपन हुआ 298.10 पे, पूरे दिन की ट्रेडिंग के बाद ये शेयर क्लोज हुआ two seventy seven rupees thirty thirty five पैसे पर। अब यहाँ पर ओपन का प्राइस जो है वो क्लोज से ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर रेड कैंडल बनी है। और ये जो आज के दिन जैसे ग्रीन कैंडल बन रही है, जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, तो ये ओपन हुआ था 274.70 पर और अभी फिलहाल जो इसका प्राइस चल रहा है वो चल रहा है दो सौ अस्सी रुपये पैंतीस पैसे।
तो ये होती है हमारी ओपन और क्लोज के बीच में जो पार्ट आता है ना, जो एरिया आता है, वो होती है हमारी बॉडी। और उसके अलावा जैसा अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रेड कैंडल पर ही आते हैं। हाई इसने आज उस दिन लगाया 16 नवंबर 2022 को तीन सौ एक रुपये पचानवे पैसे का, लेकिन वहाँ पर क्लोज नहीं हुआ और वहाँ से फिर वो नीचे गिर गया। और साथ ही में अगर लो लगाया तो लो लगाया उसने दो सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे का और वहाँ पर भी नहीं टिका और वहाँ से ऊपर आ गया। तो ये जो हाई और लो, जो ये ओपन और क्लोज के बीच का एरिया होता है, इसे कहते हैं हम बॉडी। और जो बाकी ऊपर ऊपर का और नीचे का एरिया जो बच जाता है ना, उसे कहते हैं हम विक्स या शेडोज। इस टाइप से हम कैंडल्स को समझ सकते हैं। अब इसमें ना कैंडल में, एक कैंडल में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चार चीज़ें होती हैं, ओपन, हाई, लो और क्लोज। और इन्हीं चारों पॉइंट से, हालांकि ओपन और क्लोज से ही आपको पता चल जाएगा कि कौन सी कैंडल जो है वो ग्रीन बनेगी या कौन सी रेड बनेगी, बट ये चारों प्राइस पॉइंट जो है ना आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब आप कैंडल स्टिक के बेसिक्स को समझ गए होंगे। कैंडल स्टिक का यूज़ जो है वो स्विंग ट्रेडिंग के लिए किया जाता है और स्विंग ट्रेडिंग खेल है प्रोबेबिलिटी का। अगर इस प्रोबेबिलिटी को समझ जाते हैं, रिस्क रिवॉर्ड को अगर आप समझ गए, तो आप देखिए, तो आप देखेंगे कि ये बहुत सिंपल चीज़ है। हारना यहाँ पर बहुत ही मुश्किल होने वाला है, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपको हारने के लिए। I hope कि ये कैंडल कैसे बनती है ये चीज़ें आप लोगों को समझ आ गई होंगी, कब ग्रीन कैंडल बनती है, कब रेड कैंडल बनती है, इसके बारे में आप लोगों को आइडिया हो गया होगा। बॉडी क्या होती है, विक्स क्या होती है, ये सारी चीज़ें मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर करी है। साथ ही में open price, low price, close price और इसका हाई प्राइस क्या होता है, इसके बारे में भी आपको कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए अब आते हैं हम कैंडलस्टिक पैटर्न्स पर। अब वैसे तो मार्केट में ना डेढ़ सौ से दो सौ कैंडलस्टिक पैटर्न्स होते हैं, लेकिन ना तो आपको इतने सारे कैंडलस्टिक पैटर्न याद रखने हैं और ना ही आप कर पाएंगे। और इनका सही बताऊं, इनको याद करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। आपको बस इन छः पैटर्न्स पर फोकस करना है जिनकी प्रोबेबिलिटी 60 से पैंसठ परसेंट से भी ज़्यादा की है। अब आप सोचेंगे कि 60 परसेंट ज़्यादा थोड़ी होती है, लेकिन अगर आपकी सफलता 60 परसेंट भी हो जाती है तो प्रोबेबिलिटी आपके फेवर में हो जाती है। देखिए, मैं यहाँ पर ना इस वीडियो में या इस सीरीज़ में कोई दावा नहीं करने वाला कि भाई ये सीरीज़ जो है इसका रिजल्ट जो है 90 परसेंट होगा या 95 परसेंट वाला, कोई मैं सेटअप नहीं देने वाला आपको। ये वो हो ही नहीं सकता, और ऐसा अगर हो गया तो वो तो ब्रह्मास्त्र हो जाएगा, फिर तो हमारे को हराना ही मुश्किल है, फिर सारे अपना काम धंधा छोड़ के यही ना करने बैठ जाएं। ऐसा हो गया तो फिर तो क्या ही कहने। लेकिन अगर 60 परसेंट प्रोबेबिलिटी आपकी तरफ है तो ऑलमोस्ट हर महीने आप यहाँ पर मार्केट में पैसा बनाकर जाएंगे।
तो चलिए अब आते हैं हम सबसे पहले पैटर्न बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न का। सबसे पहला पैटर्न है हमारा बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न, जिस पे हमें करना है स्विंग ट्रेड। ये बड़ा ही कॉमन पैटर्न है, स्ट्राइक रेट है इसकी 62% के अराउंड। अब ट्रेड कैसे करना है ध्यान से सुनिए। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि स्विंग ट्रेडिंग जो है ना, शुरू में आपको सिर्फ डेली, सिर्फ और सिर्फ डेली चार्ट्स पर ही करनी है। अब इसका सेटअप आप समझ लीजिए कैसा होता है। सबसे पहले हमारे को यहाँ पर मिलता है एक डाउन स्विंग। मैं पहले एक बार एक कोई एग्जांपल देख लेता हूँ ताकि आप लोगों को मैं समझा पाऊँ अच्छे से। सबसे पहले मिलता है हमारे को एक डाउन स्विंग। अब अगर आपको डाउन स्विंग नहीं पता कि कैसे देखना है तो आप, अगर आप लोगों को नहीं समझ आ रहा ना, तो आप इसको थोड़ा लाइन चार्ट पे कन्वर्ट कर सकते हैं। और अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये चल रहा है डाउन स्विंग, 9 मई और उससे पहले की डेट थी 27 अप्रैल। तो आप देख सकते हैं कि एक डाउन स्विंग चल रहा है। अब वापस से कैंडल्स पर आते हैं और थोड़ा सा यहाँ पर जूम इन करते हैं। ये है हमारा डाउन स्विंग। ये बनी, सबसे पहले हमारे को चाहिए एक रेड कैंडल, और उसके बाद अगले दिन रेड कैंडल जो है, रेड कैंडल की बॉडी जो है ना, अगले दिन की ग्रीन कैंडल पूरी तरह से एनगल्फ कर ले अपने पूरे बॉडी के अंदर। अब जैसे देखो यहाँ पर ये ओपन हुई थी 196 और क्लोज हुई है 193.15, जबकि ये ओपन उसी रेट पर हुई है 193.15 पर और क्लोज हुई है 198.75। अब आपको ये वैसे भी नज़र आ रहा होगा कि ये ग्रीन कैंडल जो है ना, ये ग्रीन कैंडल की बॉडी में रेड कैंडल की पूरी बॉडी जो है वो समा जाएगी, समा जाएगी ना। तो बस आपको ये चीज़ देखनी है। सबसे पहले एक तो there must be a down trend, उसके बाद हमारे को चाहिए एक रेड कैंडल, नेक्स्ट डे हमारे को चाहिए एक ग्रीन कैंडल जो पूरी तरह से उस रेड कैंडल की बॉडी को जो है एनगल्फ करे। हमारे को बाय कब करना है? बाय करना है हमारे को इस कैंडल के क्लोजिंग प्राइस के अराउंड, यानी कि 198.75, 198.5 के आसपास हमें यहाँ पर बाय करना है। बाय करना है हमें क्लोजिंग प्राइस के आसपास। क्लोजिंग प्राइस हमारे को 3.25, 3.20 के आसपास हमारे को अराउंड आइडिया लग जाएगा कि किस रेट पर क्लोज होने वाली है। अब स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस कहाँ रखना है हमें? स्टॉप लॉस रखना है हमें जो हम जिस कैंडल पर हमने बाय करा है ना, उस कैंडल के ओपन प्राइस के अराउंड। ओपन प्राइस का हमारा जो है वो स्टॉप लॉस होगा। और हमारी एग्जिट कब करनी है हमने? हमें एग्जिट करनी है फिफ्थ वर्किंग डे पर, मतलब 5 कैंडल के बाद हमें यहाँ से एग्जिट करनी है। यहाँ पे हमने बाय करा 1 2 3 4 और 5। देखो अब हमने बाय किया था 198.75 पर, स्टॉप लॉस था हमारा 5 रुपये का, ऑलमोस्ट 5.5 रुपये का।
एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांचवें दिन हमने एग्जिट करी दो सौ चौदह रुपये नब्बे पैसे पर। पांचवी कैंडल के क्लोजिंग प्राइस पर हमें यहाँ से एग्जिट करनी है। अभी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए ये डिपेंड करता है आप लोगों के रिस्क रिस्क रिवार्ड के ऊपर, और रिस्क रिवार्ड जो है मैं आप लोगों के साथ अभी डिस्कस करूंगा। चलिए पहले एक बार कोई और एग्जांपल देखते हैं। काफ़ी कॉमन पैटर्न है ये, आप लोगों को यहाँ पर मार्केट में काफ़ी बार देखने को मिल जाएगा। अब इस एग्जांपल में आप लोगों को ना सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे पहले हमारे को चाहिए एक डाउन स्विंग, फिर चाहिए एक रेड कैंडल, नेक्स्ट डे चाहिए हमारे को एक ग्रीन कैंडल जो पूरी तरह से रेड कैंडल को अपने अंदर एनगल्फ कर ले। बाय करना है हमने क्लोजिंग प्राइस के आसपास, स्टॉप लॉस होगा हमारा ओपनिंग प्राइस का, और उसके बाद हमें एक, दो, तीन, चार, पांचवी कैंडल पर बाहर निकल जाना है। हमें नहीं देखना आगे, ये तो अभी लग रहा है कि भाई शेयर तो और ऊपर चला गया, बट हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना, हमें अपने रूल्स के साथ स्ट्रिक्ट रहना है। पांचवी कैंडल के क्लोज प्राइस पर हमें यहाँ से एग्जिट कर जानी है। अब यहाँ पे देखो हमारे को बाइंग मिली 162.55, 168.85, 169 हो गया ऑलमोस्ट। स्टॉप लॉस था हमारा छः रुपये का, ए छः रुपये के स्टॉप लॉस के साथ एक, दो, तीन, चार, पाँच, और हमारे को आठ रुपये मिले, तो one is to one point five के आसपास का हमारा टारगेट हो गया। One is to one point five का रिस्क रिवॉर्ड हो गया। कोई ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, हमारे को अपने रूल्स के साथ ऐसे ही रहना है। अब आप सोचोगे कि यार आठ नौ रुपये लेके क्या फ़ायदा होगा, रिस्क रिवॉर्ड देखना है सबसे पहले तो हमें। कई बार हो सकता है कि आपको यहाँ पर कम भी टारगेट देखने को मिले, बस हमें ये चीज़ का ध्यान रखना है जो मैंने अभी आप लोगों के साथ रूल डिस्कस करे हैं। एक बार फिर से मैं एक बार ना आप इन सारे रूल्स को नोट डाउन कर लेना। अब कई बार हो सकता है कि जैसा अभी हमने पहले एक एग्जांपल देखा था ना, जो हाल फिलहाल में ही कोई एग्जांपल आया था अभी, उसमें ना मैंने एक चीज़ आपको दिखानी थी, एक बार मैं दोबारा देख लेता हूँ उसको, शायद मिल जाए। यही था आई थिंक, हाँ यही वाला था। अब देखो यहाँ पर जो हमने बाई करी थी, आपको स्टॉप लॉस कैसे लगाना है। स्टॉप लॉस आपको रखना है क्लोजिंग बेसिस पर, क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पर 193.15 का लो था, जो इसका ओपन प्राइस भी था। अगले दो दिन के बाद हमारे यहाँ पर इसका लो लग गया 190.75, लेकिन अगर आपने यहाँ पर ऑर्डर लगा रखा होता ना तो यहाँ पर ये आपका स्टॉप लॉस काट के और ऊपर चला जाता। आपको लगाना है क्लोजिंग प्राइस पर, क्लोजिंग बेसिस पर, यानी कि अगर आपका वो शेयर जो है वो आपके स्टॉप लॉस के प्राइस के नीचे क्लोज हो रहा है ना, फिर उसके बाद ही आपको एग्जिट करनी है, अदरवाइज आपको एग्जिट यहाँ से नहीं करनी है। अब इससे होगा क्या, अगर हो सकता है कि आपको मान लीजिए आपने पंद्रह सौ रुपये का रिस्क लिया, अब यहाँ पर अगर आपकी क्लोजिंग जो है नीचे आ गई, कोई बात नहीं, पंद्रह सौ की जगह हमारे को अठारह सौ देने पड़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारे को अगर पंद्रह सौ की जगह अगर वो चौदह सौ नब्बे रुपये का भी लॉस दिखा रहा है ना, तो भी हमारे को बेचना नहीं है जब तक वो हमारा स्टॉप लॉस जो है पूरे तरीके से क्लोजिंग बेसिस पर हिट नहीं कर देता। देखो ये बुलिश एनगल्फिंग का पैटर्न जो है ना पूरे इंटरनेट पर आपको आराम से मिल जाएगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ना ही मैंने आपको कुछ ऐसा अद्भुत बताया है। लेकिन अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना वो है मेन चीज़, रिस्क रिवॉर्ड। कैसे मेंटेन करते हैं रिस्क रिवॉर्ड, ये सब चीज़ें हम इस वीडियो में अब जो है हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, कैसे हमें रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना है, ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। तो अब आप ना इसके कुछ पॉइंट्स नोट कीजिए। देखिए अब आपको करना क्या है, प्लीज़ रूल्स को लिख लीजिए, ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। फर्स्ट रूल है कि आपको जो आपकी जो टोटल कैपिटल है ना उसमें से एक पार्ट निकाल कर आपको उसे रिस्क कैपिटल जो है घोषित कर देना है। फॉर एग्जांपल मान के चलिए कि आपका, आपके पास टोटल कैपिटल है दस लाख रुपए की। अब आप ना उसमें से एक लाख रुपए अलग से निकाल कर उसे आप रिस्क कैपिटल मान सकते हैं। ये अमाउंट अलग-अलग बंदे के हिसाब से अलग-अलग उसकी कैपिटल के बेसिस पर जो है, कोई अपनी कैपिटल का पाँच परसेंट रख सकता है, कोई दस परसेंट रख सकता है, ये टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो सपोज कीजिए मैं एक एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ कि आपने आपका टोटल जो पोर्टफोलियो की वेल्थ है वो है दस लाख रुपए। अब आप उसमें से ऐसा करते हो कि एक लाख रुपए आपने अलग से निकाल कर रखा जिसे आप रिस्क कैपिटल मान सकते हो। अब आप सोचते हो कि भाई ये एक लाख ऐसे हैं कि डूब जाएं तो चलो देखो दुख तो होता है, पैसा चाहे एक रुपए का डूबे चाहे एक लाख का डूबे, लेकिन ये है कि हाँ मैं मेरी मतलब ऐसा नहीं होगा कि भाई मुझे मेरी रातों की नींद उड़ रही है या मुझे काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो गई, इट्स ओके, मैं इस इतना लॉस जो है वो बियर कर सकता हूँ। तो एक जो आपने अमाउंट निकाला है ना, जो भी आपने निकाला है आप अपने अपने हिसाब से निकाल सकते हैं, वो हो गया आपकी रिस्क कैपिटल। अब आपने रिस्क कैपिटल को जो है ना 65 से डिवाइड कर देना है। जैसे ही आप इसे 65 से डिवाइड करेंगे ना, आपको एक नंबर मिलेगा और वो होगी आपकी रिस्क पर ट्रेड यानी कि आरपीटी। आपको अपने लिए आरपीटी कैलकुलेट करनी है। मान लीजिए कि आपने आरपीटी कैलकुलेट करी पंद्रह सौ रुपये, इसका मतलब ये हुआ कि पंद्रह सौ से ज़्यादा आपको किसी भी एक ट्रेड में जो स्टॉप लॉस वाला पोजीशन है ना वो नहीं लेनी है। आपको पंद्रह सौ से ज़्यादा नहीं लेना है किसी भी ट्रेड में रिस्क। अब इससे देखो कितना आसान हो गया, रिस्क हमारा कितना ज़रा सा हो गया। जहाँ पे हम एक लाख रुपए लेकर चल रहे थे कि हमारा रिस्क कैपिटल है, अब देखो हमारी मान लीजिए कि यहाँ पर आया पंद्रह सौ रुपये की फिगर आई हमारे सामने, तो अब आप देख सकते हो कि हमारा सिर्फ रिस्क कितना रहा, केवल पंद्रह सौ रुपये का।
तो हमने अपने लॉस पर जो है ना कैप कर दिया। तो अब हमें अपने एक लाख पूरे गंवाने के लिए क्या करना होगा, हमें एक लाख गंवाने के लिए ना पूरे पैंसठ ट्रेड लगातार गलत करने होंगे। पैंसठ ट्रेड जब आप लगातार गलत करेंगे ना, तब आपकी एक लाख की कैपिटल, जो रिस्क कैपिटल है, वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी। और ऐसा करने की पॉसिबिलिटी पता कितनी है? ज़ीरो। जी हाँ दोस्तों, इतनी नेग्लिजिबल प्रोबेबिलिटी है कि आप लगातार पैंसठ ट्रेड गलत होंगे तभी आपकी कैपिटल जो है ज़ीरो होने वाली है। जब हमें पता लग गया कि हमारी कैपिटल ज़ीरो नहीं होगी तो एक मेंटल कंफर्ट तो मिलता है ना। अब आप ये चीज़ सोचेंगे कि आपने पैंसठ से ही क्यों डिवाइड किया। अब इसका ना कोई आंसर नहीं है, ये आप सब सिर्फ मेरे ऊपर छोड़ दीजिए कि पैंसठ से क्यों किया। मैं कह रहा हूँ कि आपको पैंसठ से डिवाइड करना है तो बस करना है। कुछ चीज़ें होती हैं जिनके रीज़न कुछ नहीं होते, बस आप मान लीजिए कि आपको पैंसठ से डिवाइड करना है, आप मेरी बात मान कर चलिए बस। अब क्वांटिटी कितनी लेनी है ये पता कौन बताएगा? ये मैं नहीं बताऊंगा, ये आप भी नहीं बताएंगे, ये आपको बताएगा आपका रिस्क पर ट्रेड। अब वो कैसे? अब आरपीटी को आपने स्टॉप लॉस से डिवाइड करना है, उसके बाद एक फिगर आएगी, वो होगा आपकी क्वांटिटी। जैसे हम ये अपोलो टायर के ट्रेड पर ही लेकर चलते हैं, मान लीजिए यहाँ पर हमने बाइंग करी 199 पर और स्टॉप लॉस था हमारा 193 का, सो हमारा स्टॉप लॉस का अमाउंट आया छः रुपये का। अब हमारा रिस्क पर ट्रेड है पंद्रह सौ रुपये, यानी कि एक शेयर में एक ट्रेड में मैंने पंद्रह सौ से ज़्यादा का रिस्क बिल्कुल नहीं लेना। तो अब मेरी क्वांटिटी कैसे आएगी, जब मैं स्टॉप लॉस के अमाउंट को रिस्क पर ट्रेड से डिवाइड कर दूंगा, पंद्रह सौ डिवाइडेड बाय सिक्स, तो मेरी अमाउंट आ गया लगभग, तो मेरी क्वांटिटी आ गई ढाई सौ शेयर्स की। जब मैं पंद्रह सौ को छः से डिवाइड करूंगा तो मेरी क्वांटिटी आ जाएगी ढाई सौ शेयर्स की, यानी कि अब जो है मुझे ढाई सौ शेयर्स में ही ट्रेड करना है। अब सपोज कीजिए यहाँ पर अगर छः रुपये की जगह अगर पंद्रह रुपये का रिस्क होता ना, तो पंद्रह रुपये के हिसाब से मेरा स्टॉप लॉस क्या बनता, मेरी क्वांटिटी कितनी आती। स्टॉप लॉस तो वही पंद्रह सौ का है, उसको तो मैं छेड़ ही नहीं सकता। मैं किस चीज़ को छेड़ सकता हूँ? मैं छेड़ सकता हूँ सिर्फ और सिर्फ अपनी क्वांटिटी को। मैं अपनी क्वांटिटी को जो है चेंज कर सकता हूँ। सो मेरा अब क्वांटिटी निकल के आएगी इस केस में केवल सौ शेयर्स की। तो जैसा आपने देखा कि भाई प्राइस जैसे ही जैसे हमारा स्टॉप लॉस का अमाउंट बड़ा हो जाता है ना, उस हिसाब से हमारी क्वांटिटी को एडजस्ट करना पड़ता है। चलिए मैं किसी और ट्रेड में एक बार आप लोगों को लगा कर दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि किस टाइप से। एक बार एक और एग्जांपल ले लेते हैं ताकि हमारे को भी ना कंफ्यूजन नहीं हो, आप लोगों को सारी कंसेप्ट जो हैं वो अच्छे से समझ आ जाएं। मैंने ऐसे ही कोई भी रैंडम शेयर ले लिया। अब हम यहाँ पर देखते हैं। देखो मैं भी आपके सामने ना, मैंने कोई पहले से डिसाइडेड नहीं है, मैं भी आप लोगों के सामने ही कोई शेयर या कोई जो ट्रेंड है वो चेकआउट कर रहा हूँ। ये एक आया है बट ये अभी मैं थोड़ा मैं आपको चाहता हूँ कि एक बेटर एग्जांपल दिखा सकूँ। आगे तो नहीं मिला, थोड़ा पीछे चलते हैं इसी शेयर में, कहीं ना कहीं तो मिलेगा ही। हमारे को एक एग्जांपल समझना है।
एक ये एग्जांपल आया, यहाँ पे हमारा अगले दिन ही स्टॉप लॉस हिट हो गया, क्योंकि जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी बुलिश एनगल्फिंग कैंडल तो बनी थी, लेकिन अगले दिन हमारे यहाँ पर क्लोजिंग जो थी वो नीचे की साइड पे आ गई, सो हमारा यहाँ स्टॉप लॉस जो है वो हिट हो गया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब आप लोगों के सामने एक क्लियर एग्जांपल है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक पहले बनी, पहले हमारे को चाहिए था downwards down trend, down swing चाहिए था, उसके बाद red candle, then green candle जो पूरी तरह से उस लाल कैंडल को खा जाए। बाय करना है हमने क्लोज के पास, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच कैंडल के बाद हमारे को क्लोजिंग प्राइस पर निकल जाना है। तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमारी हुई बाइंग, एक दो तीन चार पांचवी कैंडल पर हमने कर ली एग्जिट। तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमारे को जो है डिसेंट सा प्रॉफिट हमारे को देखने को मिला है। अब इस केस में हमारा स्टॉप लॉस कितना होगा देख सकते हो आपकी, ओपन हुआ 615 पे, क्लोज हुआ पचास रुपये पर, 650 पर। तो हमारा जो मोटा मोटा हमारा स्टॉप लॉस आया वो आया लगभग 35 पॉइंट्स का। अब हमारा रिस्क पर ट्रेड है 1500 रुपये। तो अब आप कैलकुलेट कर सकते हो कि हमारी क्वांटिटी जो है वो कितनी कम हो जाएगी। जैसे ही हमारा स्टॉप लॉस का अमाउंट बड़ा हो जाता है ना, वैसे वैसे हमारी क्वांटिटी जो है डिक्रीज होती जाती है। एक बार आप लोगों को सिस्टम समझ आ जाए ना, उसके बाद के पांच जो पैटर्न्स है ना वो तो आप बड़े आराम से समझ जाएंगे, क्योंकि एक बार बस कंसेप्ट समझने की बात है, उसके बाद तो पैटर्न्स जो है आप एक बारी में जो है इनको सारे पैटर्न्स को अपने दिमाग में बसा लेंगे। एटलीस्ट एक बार बेस क्लियर हो जाए ना, तो उसके बाद कहीं पे भी किसी भी पैटर्न में हमारे को समझने में कोई देर नहीं लगने वाली। अब कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं आप नोट कीजिए। सबसे पहली कि आपको दिन में दो से ज़्यादा नए ट्रेड जो है नहीं बनाने हैं। सपोज आप 25 शेयर्स देख रहे हैं और उनमें से 6-7 में बुलिश एनगल्फिंग बन रही है, ऐसा हो भी सकता है। होलसेल में बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न बनते हैं, बनते हुए नज़र आते हैं हमारे को। जब मार्केट जो है अच्छा मूव दिखाती है ना, तो हमारे को एकदम गिरावट से जब मार्केट ऊपर उठती है तो हमारे को ऐसे ही बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न या फिर कोई और भी पैटर्न जो है हमारे को देखने को मिल सकते हैं। फॉर एग्जांपल, एक दिन में आपको 10 शेयर बाइंग सिग्नल दे रहे हैं, किसी भी पैटर्न पर हो सकते हैं जो हम डिस्कस करेंगे उनमें से। लेकिन अब आप 10 के 10 शेयर्स तो नहीं खरीद सकते, एक तो कैपिटल भी कम होती है, ऊपर से जो मैं आप लोगों को रूल बना बता रहा हूँ, अगर कैपिटल अलाउ भी करे ना तो भी हमारे को इन रूल्स को जो, जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पूरी शिद्दत के साथ फॉलो करना है। दो से ज़्यादा नए ट्रेड्स एक दिन में आपने बिल्कुल भी नहीं लेने। अब कौन से दो लेने हैं भाई, ये आपकी मर्जी है, इसमें मैं कुछ नहीं कहता कि कौन से पैटर्न पर लीजिए कौन से पर नहीं लीजिए।
आप इसमें कुछ भी देख सकते हैं, वॉलेटिलिटी देख सकते हैं, नियर बाय रेजिस्टेंस देख सकते हैं, वगैरह वगैरह, आप कुछ भी देख सकते हैं। ये सब आपके ऊपर प्रॉपरली तरीके से आपके ऊपर ही डिपेंड करता है। अब इस रूल का उद्देश्य क्या है? मान लीजिए एक दिन बुलिश एनगल्फिंग कैंडल जो है बनी और आपने सब में सारे शेयर्स में जिस जिसमें आपको सिग्नल मिल रहा था ना उसमें पोजीशन बना ली और शाम को ही कोई बुरी खबर आ गई जिसकी वजह से अगले दिन नेक्स्ट वर्किंग डे पर मार्केट खुली गैप डाउन और आपके सभी शेयर्स ना पाँच पाँच परसेंट गैप डाउन खुले। अब हमने तो सोचा था भाई पंद्रह सौ के रिस्क पर निकल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर तो सभी में दो दो तीन तीन हज़ार का रिस्क हो गया, दो दो तीन तीन हज़ार का लॉस हो गया बल्कि हमारा। तो होगा क्या कि आपकी ना एक साइजेबल इनकम, अगर आप इस टाइप से ट्रेड करेंगे ना तो आपकी एक साइजेबल इनकम जो है एक ही दिन में वाइप आउट हो जाएगी। उसके अलावा आपका पूरा सिस्टम हिल जाएगा, साथ ही मनोवैज्ञानिक हानि पहुंचेगी वो अलग। तो उससे बचने के लिए आपको दिन में दो से ज़्यादा ट्रेड किसी भी हालत में नहीं बनाने हैं। सेकंड जो हमारा रूल होने वाला है वो ये है कि you can not have more than five positions at any point of time, यानी कि एट अ टाइम आपके पास मैक्सिमम पांच पोजीशंस होनी चाहिए। सपोज आपके पास तीन पोजीशंस अभी ओपन है, अब आपके पास केवल दो ही स्लॉट्स बचे हैं। अब या तो किसी जो आपके तीन पोजीशंस बनी हुई है उनमें से किसी का स्टॉप लॉस हिट हो जाए, या फिर किसी की एक्सपायरी यानी कि पाँच दिन हो जाए, पाँच दिन की ड्यूरेशन पूरी हो जाए तब आप उसमें से निकल सकते हो, तभी आपके पास जो है ना स्लॉट बचेंगे। नहीं तो रोज स्टॉक्स में अपॉर्चुनिटीज तो बनती रहती है, आज एक में बनेगी कल किसी और में बनेगी, लेकिन हमें रूल्स को पूरी शिद्दत के साथ, पूरी सिंसियरिटी के साथ जो है फॉलो करना है। अब कभी भी ऐसा हो सकता है कि, कि मार्केट में क्रैश आ गया, मार्केट पाँच परसेंट नीचे ओपन हुई, रिस्क तो था भाई पिचहत्तर सौ का पांच ट्रेड में, लेकिन मार्केट नीचे खुली तो पिचहत्तर सौ की जगह हो सकता है कि दस हज़ार या बारह हज़ार का भी लॉस हो जाए। लेकिन यहीं अगर आपने पंद्रह से बीस शेयर्स में पोजीशन बना रखी है ना, तो अब आप सोचो कि कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। फ़ायदा हो जाए तो कोई बात नहीं, दुखी नहीं होना कि अगर दो बीस शेयर लिए होते और ये हो जाता, आपको मार्केट ऐसे खुलती तो आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा होता। आपको ना नुकसान का पहले सोचना है ताकि हमारी कैपिटल पूरी तरह से ख़त्म ना हो, हम सेफ साइड होकर चलें और साथ ही साथ हम पैसा भी बनाते जाएं। अब इस वजह से हमारा पूरा सिस्टम जो है ना वो बर्बाद होने के चांस जो है ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाता है। हमारी पूरी कैपिटल जो है ज़ीरो होने के चांसेस ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाते हैं। एक ट्रेड भी सही हुआ और उसमें वन इस टू थ्री का टारगेट भी मिल गया ना, one is to three, one is to four का, तो हमें उन पैंसठ के अलावा अगर वन इस टू थ्री का टारगेट मिला तो तीन और स्टॉप लॉस खाने की ताकत जो है हमारे को एक ही ट्रेड देकर जा सकता है। बस एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि आपको स्टार्टिंग में छोटी-छोटी क्वांटिटी लेनी है, यानी कि छोटी रिस्क कैपिटल के साथ यानी कि छोटे से आरपीटी रिस्क पर ट्रेड के साथ हमें स्टार्ट करना है और धीरे-धीरे हमें अपनी कैपिटल को बढ़ाना है। ये मत सोचिए कि छोटी सी कैपिटल है उससे क्या ही होगा, बूंद बूंद से दोस्तों सागर बनता है। और अगर आप छोटे-छोटे ट्रेड लेंगे तभी आप लोगों का मोटिवेशन बढ़ेगा और फिर उसके बाद कल को आप बड़े ट्रेड लेने के, के लिए जो है तैयार हो जाएंगे। अब दूसरी डिफिकल्टी आप लोगों को तब आएगी जब आप इस पे ना ट्रेड करेंगे और स्टार्टिंग में 2-3 ऑर्डर ही स्टॉप लॉस हो गए या बराबर बराबर भी निकल गए ना, तो लोग हताश हो जाते हैं। देखिए ये खेल, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये खेल है पूरा का पूरा प्रोबेबिलिटी का। इसमें 2-3 ट्रेड से कुछ भी पता नहीं चलेगा आपको। इसमें महीने के 20-25 ट्रेड करने होंगे और इस टाइप से आपको कम से कम 50-75 ट्रेड करोगे ना, उसके बाद ही आपको इस लोगों इस स्ट्रेटेजी के ऊपर जो है ना थोड़ा सा आइडिया लगेगा। और दूसरा, इन सभी स्ट्रेटेजी को ना थोड़ा टाइम भी देना होता है, तभी आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अब अगर आप कोई शॉप खोलते हो तो क्या 2 दिन में ही रिस्पॉन्स देखने को मिल जाता है? नहीं ना, थोड़ा टाइम रुकोगे, देखोगे, मार्केट को परखोगे, तभी तो पता चलेगा कि इस मार्केट में जहां पर आपने शॉप खोली है वहां पर क्या डिमांड है, प्राइस कैसा रखना है आपको। ये सब चीज़ें आपको वहां पे जब आप ग्राउंड पर बैठे होगे ना तभी आप लोगों को पता चलेगी। हर चीज़ में देखो टाइम तो लगेगा, बस आपको पूरी तरह से एक तो रूल्स को फॉलो करना है और थोड़ा टाइम देना है किसी भी स्ट्रेटेजी को, तभी आप लोगों को जो है रिजल्ट्स मिलेंगे। इन 6 पैटर्न्स के बाहर आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं देखना है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पैटर्न पर और अब देखते हैं बचे हुए 5 पैटर्न्स को। अच्छा एक चीज़, अगर आप लोगों को अभी तक कुछ समझ नहीं आया ना तो आप वीडियो को दोबारा से रिवाइंड करके एक बार, दो बार, तीन बार, जब तक आपको समझ नहीं आया ना तब तक आप उस जो टॉपिक है ना उसको दोबारा दोबारा क्लियर कर सकते हैं। अलग-अलग एग्जाम्पल्स के साथ आप खुद भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको उन पैटर्न्स को समझना है, उसको देखना है और नोट्स भी ज़रूर बनाने हैं। वीडियो तो फ्रेंड्स आप लोगों के पास ही रहने वाली है, सो डोंट वरी। मैं ऐसा नहीं है कि इसे 4 दिन में डिलीट कर दूंगा। कोई भी जल्दी नहीं है हमें ट्रेड करने की। ऐसा नहीं है कि आज अगर मैंने ट्रेड नहीं करा वीडियो सुनते ही तो मेरी कोई गाड़ी निकल जाएगी या मेरा आज ही 1 लाख का 2 लाख होने वाला था। कोई जल्दी नहीं है हमारे को। पहले हम पूरी एजुकेशन लेंगे, आराम से चीज़ों को समझेंगे और पूरी तैयारी के साथ फिर हम ट्रेड करेंगे। चलिए अब आते हैं अगले पैटर्न्स पर और इनकी प्रोबेबिलिटी जो है, अभी तक जो हमने बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न के बारे में बात करी है ना, इसकी प्रोबेबिलिटी इन सभी 6 पैटर्न्स में से सबसे कम है। सबसे कम स्ट्राइक रेट है अभी तक बुलिश एनगल्फिंग का। सो नेक्स्ट पैटर्न आता है बियरिश एनगल्फिंग। जैसा बुलिश एनगल्फिंग है बिल्कुल वैसा उल्टा हमारा जो पैटर्न नेक्स्ट आता है वो है बियरिश एनगल्फिंग। इसमें हमारे को क्या चाहिए? इसमें चाहिए हमारे को सबसे पहले एक अप ट्रेंड, उसके बाद यहाँ पर चाहिए एक ग्रीन कैंडल। चलिए मैं इसे एग्जांपल के साथ समझाता हूँ आपको।
तो ये देखिए अभी हमारे सामने ही एस्ट्रल में ही एक नया एग्जाम्पल नज़र आया। सबसे पहले चाहिए इसके लिए हमारे को एक अप स्विंग। आप देख सकते हैं अप स्विंग। अगर अभी भी आपको स्विंग चेक करना नहीं आता तो आप इसे लाइन चार्ट पर जाकर देख सकते हैं। ये देख सकते हैं आप स्विंग, ठीक है। उसके बाद आपने जाना है, आपने देखना है पहली कंडीशन हमारे को चाहिए ग्रीन कैंडल। जो बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न था ना बिल्कुल उसका ऑपोजिट हो जाएगा। उसमें चाहिए था डाउन स्विंग, एक रेड कैंडल, फिर चाहिए थी एक ग्रीन कैंडल और उसके बाद हमें उसके हाई के ऊपर परचेज करना था। अब यहाँ पर हम बिल्कुल इसका उल्टा करेंगे। पहले चाहिए हमारे को एक अप स्विंग, उसके बाद चाहिए ग्रीन कैंडल, नेक्स्ट डे हमारे को चाहिए एक रेड कैंडल जो पहले वाली पिछले दिन की ग्रीन कैंडल को पूरी तरह से खा जाए। अब इसमें हमारे को ना बाय नहीं करना है, इसमें हमारे को शॉर्ट करना है और शॉर्ट करना है हमारे को इस जो ये रेड कैंडल है ना उसके क्लोजिंग प्राइस के नीचे। अब जो ये हमें शॉर्ट करना है वो करना है हमें इस रेड कैंडल के क्लोजिंग प्राइस के अराउंड। और उसके बाद वही हमारी स्ट्रेटेजी रहने वाली है, एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल पर, पांचवी कैंडल के क्लोज पर हमें यहाँ से बाहर निकल जाना है। अब इसमें ना सबसे पहली बात कि हम नॉर्मल ट्रेडिंग में जो है हम इस टाइप से शॉर्ट के ट्रेड्स नहीं बना सकते। कैश मार्केट में अगर आप चाहें दो शेयर बेचना या चार शेयर बेचना तो वो आप काम नहीं कर सकते। इसके लिए आपको जो है फ्यूचर्स डेरिवेटिव्स में जो है ट्रेड करना होगा और डेरिवेटिव्स में आपको फ्यूचर्स में इसमें ट्रेड करना होगा। अब फ्यूचर्स में हमारे को एक चीज़ की दिक्कत आती है कि यहाँ पर ना हमारी क्वांटिटी पहले से फिक्स्ड होती है। तो यहाँ पर अगर आप लोगों को फ्यूचर्स में काम करना है ना तो मेरी एक चीज़ नोट कर लीजिए कि आपके रिस्क कैपिटल जो है एटलीस्ट फाइव लाख की होनी चाहिए। अगर इससे नीचे की आपकी रिस्क कैपिटल है ना तो कोई बात नहीं, आप फ्यूचर्स में बिल्कुल भी ट्रेड मत कीजिए। और ऐसा कोई नुकसान भी नहीं है भाई फ्यूचर्स में अगर हम ट्रेड या शॉर्ट के ट्रेड नहीं बना सकते तो हमारे को बाइंग की अपॉर्चुनिटीज़ भी मार्केट में बहुत सारी मिलेंगी। बट अगर आपकी रिस्क कैपिटल पाँच लाख से कम है ना तो आप फ्यूचर्स को पूरे तरीके से अवॉइड कीजिए और सारा काम जो है आप सिर्फ बाइंग साइड पर कैश मार्केट में ही कीजिए। I hope आपको पैटर्न जो है वो समझ आ गया होगा। पहले हमारे को मैं एक बार दोबारा रिवाइज कर देता हूँ। पहले हमारे को चाहिए एक अपस्विंग, उसके बाद चाहिए एक green candle, then next day एक रेड कैंडल जो पूरी तरह से ग्रीन कैंडल को खा जाए, पूरी तरह से एनगल्फ कर ले। बाय करना है यानी कि शॉर्ट करना है। अब इस केस में हमने क्लोजिंग प्राइस पर, क्लोजिंग प्राइस है इसका लगभग सात सौ पच्चीस सात सौ पच्चीस रुपये नाइन्टी पैसे। और उसके बाद हमारी स्ट्रेटेजी वही रहने वाली है, एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल पर हमें एग्जिट कर जाना है। यानी कि हमने इस केस में सात सौ पच्चीस सात सौ छब्बीस के आसपास सेल किया और हमने एग्जिट किया यहाँ पर सिक्स सिक्सटी सेवन के रेट पर। तो इस टाइप से जो है आपको बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न का यूज़ करना है स्विंग ट्रेडिंग के लिए, लेकिन वो कहाँ पे करना है, आप केवल फ्यूचर्स में काम कर सकते हैं। अब इसमें बिल्कुल भी ना, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि आप सेल साइड के ट्रेड नहीं ले पा रहे, हमारा कुछ भी मिस नहीं हो रहा फ्रेंड्स, आप समझ कर चलिए।
हमारा एक पैसे का भी कुछ मिस नहीं हो रहा। हमें अपना मतलब होना चाहिए पैसा बनाना से, हमारे एंड में पैसे बने होने चाहिए, फिर चाहे वो हम बाय करके करें या फिर सेल करके। चलिए ये हो गया पहले दो patterns, bearish and bullish engulfing. अब आते हैं अपने थर्ड पैटर्न पर, और ये है मेरा one of the favourite candlestick pattern, और इसकी स्ट्राइक रेट है 65 टू 68% की। अच्छा, एक चीज़ किसी को ना क्वेश्चन हो सकता है कि पुट नहीं बाय कर सकते इस केस में, नहीं कर सकते। ऑप्शंस के ज़रिए ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना है। या तो आप फ्यूचर्स में ट्रेड करें या फिर आप कैश मार्केट में करें। फ्यूचर्स में ट्रेड करना है या कैश मार्केट में करना है, ऑप्शंस में कॉल और पुट के साथ बिल्कुल भी हमें स्विंग ट्रेड नहीं करना है। नेक्स्ट पैटर्न है हमारा बुलिश थ्रस्टिंग लाइन पैटर्न। तो चलिए अब हम समझते हैं बुलिश थ्रस्टिंग पैटर्न को। चलिए पहले हम इसका कोई एग्जांपल लेते हैं, हमारे सामने एक बार आ जाए, फिर मैं आप लोगों को इसका पैटर्न भी समझाता हूँ किस टाइप से आपको ट्रेड करना है। चलिए अब ये है हमारे सामने बुलिश थ्रस्टिंग पैटर्न। अब इसके सिनेरियो को समझते हैं कि ये कैसा पैटर्न होता है। सबसे पहले इसमें भी हमारे को जब भी बुलिश केस लेंगे उसमें हमारे को एक डाउन स्विंग चाहिए, देन रेड कैंडल, और अब ना ग्रीन कैंडल जो है आपकी कैसी बननी चाहिए, ग्रीन कैंडल का ओपन जो है वो रेड कैंडल के क्लोज से ऊपर होना चाहिए। जैसा कि अब आप इस केस में देख सकते हैं कि इस केस में एस्ट्रल का शेयर 13 अप्रैल 2021 को, आप ये जो है ना अपने खुद से भी इन सारी डेट्स को या इन सारे चार्ट्स को जो है टैली कर सकते हैं। 13 अप्रैल 2021 को इसका एस्ट्रल का शेयर का प्राइस जो क्लोज हुआ था वो हुआ था चौदह सौ चालीस रुपये पचासी पैसे, एटी फाइव पैसे पर। और नेक्स्ट डे ये ओपन हुआ था four one four four six पर, बंद हुआ 1440 पर और ओपन हुआ 1446 पर, यानी कि छः रुपये ऊपर। और उसके बाद इसकी जो ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग है ना वो होनी चाहिए ओपन, वो होनी चाहिए रेड कैंडल के ओपन प्राइस के ऊपर। जैसे कि अब आप देख सकते हो 1520 पर ये प्राइस ओपन हुआ था और क्लोज हुआ है पंद्रह सौ पच्चीस रुपये पैंसठ पैसे पर। तो ये हमारी जो कंडीशंस थी वो फुलफिल कर गया। अब मैं एक बार कंडीशंस को एक बार आपको ब्रीफ में बता देता हूँ। ग्रीन कैंडल का ओपन जो है वो होना चाहिए रेड कैंडल के क्लोज से ऊपर, और दूसरी कंडीशन होनी चाहिए ग्रीन कैंडल का क्लोज जो है वो भी रेड कैंडल के ओपन के ऊपर होना चाहिए। हमें बाय करना है नियर ग्रीन कैंडल के क्लोज पर। स्टॉप लॉस होना चाहिए हमारा रेड कैंडल का ओपन प्राइस, स्टॉप लॉस होना चाहिए हमारा रेड कैंडल का सॉरी क्लोज प्राइस। तो हमने बाय किया यहाँ पर पंद्रह सौ पच्चीस रुपये के ऊपर और हमारा स्टॉप लॉस होगा चौदह सौ चालीस रुपये का।
क्लोजिंग बेसिस पर हमें स्टॉप लॉस रखना है और हमारी स्ट्रेटजी वही रहने वाली है, एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल पर हमें, पांचवी कैंडल के क्लोज पर हमें यहाँ से एग्जिट कर लेना है। अब ये सभी पैटर्न्स जो है ना, उनमें कभी हमारे पाँच सौ रुपये बनेंगे, कभी दो सौ रुपये बनेंगे, कभी हो सकता है कि पाँच सौ रुपये लग जाएं, कभी दो सौ लगें, कभी पूरे के पूरे पंद्रह सौ, पंद्रह सौ भी लग सकते हैं। तो कभी-कभी हमारे पंद्रह सौ की जगह दो हज़ार का भी नुकसान हो सकता है, लेकिन प्रॉफिट आएगा तो आएगा यहाँ पर one is to two, one is to three, one is to four की रेशियो में। और जब आप नेट में देखेंगे ना, एक रोस्टर बनाएंगे, एक जब आप एक्सेल में काम करेंगे और 50 ट्रेड्स का आप पूरे एक 50 ट्रेड या 100 ट्रेड की पूरी लिस्ट बनाएंगे ना, तो you will realise कि आप नेट में पैसा बना कर जाएंगे with minimum risk and investment and absolute peace of mind. क्योंकि सब कुछ तो पता है हमें, छोटे-छोटे ट्रेड लेने हैं, ले भी गया तो क्या ले जाएगा, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये। बस डेली चार्ट्स पर आपको काम करना है, सारी एंट्री आपको एक्सेल पर डालनी है और एक्सेल कैसे बनाना है ये सब चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहले एक बार बुलिश थ्रस्टिंग पैटर्न का एक बार एक और एग्जांपल देख लेते हैं ताकि थोड़ा सा और क्लियर हो जाए। इस बीच ये जो एक पैटर्न है ये बना है ग्यारह मई 2021 को। ये आप पैटर्न फटाफट नीचे कमेंट्स में बताइए वीडियो पॉज करके कि ये आपको कौन सा पैटर्न जो है नज़र आ रहा है। बिल्कुल I hope आप लोगों ने सही पहचाना होगा, ये है एक बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न। और उसके बाद आप देख सकते हो क्या ज़बरदस्त result, one two three four and five, fifth candle पर हमारे को क्या ज़बरदस्त रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। इस केस में हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा सत्रह मई 2022 वाली कैंडल पर। यहाँ पर भी हमारा एक बुलिश थ्रस्टिंग पैटर्न बना था, बट नेक्स्ट डे जो था हमारा, एक दिन नेक्स्ट डे नहीं उससे नेक्स्ट डे हमारा गैप डाउन, जैसा कि मैं आप लोगों को बता रहा था कि जैसे ही गैप डाउन आता है तो हमारा यहाँ पर नुकसान देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर अगर आपने बीस ट्रेड लिए होंगे, बीस अलग-अलग स्टॉक्स में लिए होंगे और सबकी पोजीशन ऐसे ही बन जाए तो कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसीलिए मैंने आपको कहा है कि एक टाइम पर at any point of time आपके पाँच से ज़्यादा पोजीशंस जो है नहीं होनी चाहिए, किसी भी हालत में भी नहीं होनी चाहिए। ये देखिए, ये हाल ही में आया हमारे सामने बुलिश थ्रस्टिंग पैटर्न का एक अद्भुत नज़ारा। Down swing, red candle, green candle, buy किया हमने क्लोजिंग पर, एक दो तीन चार और पाँच, पांचवी कैंडल पर हमने कर लिया एग्जिट। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पैटर्न पर जिसका नाम है बियरिश थ्रस्टिंग पैटर्न। अब ये पैटर्न जो है बिल्कुल बुलिश थ्रस्टिंग के ऑपोजिट होने वाला है, इसे भी हम समझते हैं। अब हम ना कोई शेयर और ले लेते हैं, बहुत हो गया एस्ट्रल पर काम। अब हम ले लेते हैं आ, कोई और पुराना शेयर। सबसे पहले अब आप लोग ये आइडेंटिफाई कीजिए कि ये कौन सा पैटर्न है।
ये है एक बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न, बिल्कुल I hope आप लोगों ने सही पहचाना होगा। तो चलिए अब हम देखते हैं कि bullish sorry bearish thrusting pattern का क्या कैसे सेटअप बैठता है। तो चलिए ये बनेगा इस टाइप से कुछ। सबसे पहले हमारे को चाहिए एक अपस्विंग, देन एक ग्रीन कैंडल और उसके बाद चाहिए हमें एक रेड कैंडल। और रेड कैंडल का जो ओपन है ना वो होना चाहिए ग्रीन कैंडल के क्लोज के नीचे, जैसा हमारा बुलिश थ्रस्टिंग पैटर्न में था बिल्कुल उसका ऑपोजिट। अब हमारा ओपन होना चाहिए ग्रीन कैंडल के क्लोज के नीचे और हमारा यहाँ पर क्लोज होना चाहिए रेड कैंडल का ग्रीन कैंडल के ओपन के नीचे। उसके बाद हमने यहाँ पर शॉर्ट करना है शेयर को क्लोजिंग प्राइस के अराउंड, और वहाँ से एक दो तीन चार और पांचवी कैंडल पर हमें यहाँ से एग्जिट कर जाना है। अब आप लोग जो है इस टाइप से इन चारों पैटर्न्स को जो है प्रैक्टिस कीजिए और उसके बाद आप इनके रिजल्ट्स देखिए, बैक टेस्टिंग कीजिए और इनके ऊपर आप जो है ना एक बार प्रैक्टिस पेपर ट्रेडिंग ही सही चाहे आप लोग इन सारे चारों पैटर्न्स पर जो है धीरे धीरे करके काम कीजिए। तो ये थे हमारे चार पैटर्न्स जिनकी बारे में हमने आज की वीडियो में चर्चा की। Bullish engulfing pattern, bearish engulfing pattern, bullish thrusting line pattern और बियरिश थ्रस्टिंग लाइन पैटर्न। साथ ही में हमने देखा रिस्क रिवॉर्ड कैसे रखना है, स्टॉप लॉस कैसे मैनेज किया जाए, किसी भी ट्रेड में इमोशनली हमारे को अटैच बिल्कुल नहीं होना है। थर्टी परसेंट ट्रेड में तो हम मान कर चलेंगे कि लॉस हमारा होना ही है, लेकिन पैंसठ परसेंट ट्रेड में हमारे को अद्भुत पैसा बनेगा। पैंसठ परसेंट ट्रेड में हमारे को अच्छा खासा पैसा बनेगा क्योंकि प्रोबेबिलिटी जो है, विनिंग प्रोबेबिलिटी हमारी साइड पर है। अब बाकी के दो पैटर्न जो है ना हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो आई होप कि आपको अभी तक के ये सारे कंसेप्ट जो है समझ आए होंगे। आप जो है इन चार पैटर्न्स पर काम करना स्टार्ट कीजिए, इसके बारे में पढ़िए, इसकी बैक टेस्टिंग कीजिए, इसको समझिए और उसके बाद हो सके तो इस पर एक आधा कोई ट्रेड भी लगा कर देखिए, तो आप लोगों को ना मार्केट में ट्रेड करने का थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा। और अब आप देखेंगे कि जैसे जैसे आप ट्रेड करते जाएंगे ना, आप इस खेल में और मंझते जाएंगे, कभी एक आधा ऊपर कभी एक आधा रुपये नीचे, क्योंकि अब जब आप परचेजिंग करने लगेंगे, जब यहाँ पर आप ट्रेड डालेंगे, सौदा डालेंगे, तो हो सकता है कि जब आपने जो रेट सोचा उसके एक रुपये ऊपर लगा दिया या एक रुपये नीचे हमारे को बेचने को मिला। बट कोई बात नहीं, जैसे जैसे आप इसमें प्रैक्टिस करते जाएंगे ना, आप लोगों को सारी चीज़ें जो हैं और अच्छे से क्लियर होती जाएंगी। आप इसके बारे में सारे कंसेप्ट जो हैं और अच्छे से समझेंगे और अब आप जो है प्रोफेशनली ट्रेड करने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। सो आई होप कि आप लोगों को आज के वीडियो में जो हमने चार पैटर्न्स बात करें ना वो सारे समझ आए होंगे। जिन भी टॉपिक्स के बारे में सपोर्ट रेजिस्टेंस ही हो चाहे, या फिर हमारे को जो स्टॉप लॉस कैसे मेंटेन करना है, एटीआर हो गया, इन सब के बारे में जो भी हमने आज की वीडियो में डिस्कस किया है उसके बारे में आपके डाउट्स जो होंगे, जो भी आपको कंफ्यूजन रही होगी ना, वो वीडियो के एंड तक I hope आप लोगों की क्लियर हो गई होंगी।
बट अगर कोई भी दिक्कत या कोई भी परेशानी रह जाती है, या तो आप एक बार दोबारा वीडियो को देख सकते हैं। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन या क्वेरी रह जाती है ना, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस, अपनी क्वेरीज जो है ज़रूर पूछिए। तो चलिए आज की वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं फ्रेंड्स। आप आज तक, आज का जो हमने काम रखा है, पहले सबसे पहले आपको होमवर्क पूरा करना है, वो 25 शेयर की लिस्ट बनानी है और उसके बाद ये जो चार पैटर्न्स हमने डिस्कस किए हैं इनके ऊपर काम करना भी चालू करना है। नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी बचे दो पैटर्न्स को देखेंगे, साथ ही में हम एक्सेल शीट कैसे बनानी है इसके ऊपर देखेंगे, लाइव मार्केट में कुछ ट्रेड करने के सेटअप्स देखेंगे, किस टाइप से हमारे को ट्रेड करना है। ये सारी चीज़ें जो है मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो तब तक के लिए अपनी प्रैक्टिस जो है, अपनी तैयारी जो है पूरी करके रखिए। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। Thank you and have a great day.